हेलो एवरीवन, मैं अभिनय सिंह राठौर स्वागत करता हूं आपका magnet brains में, एक ऐसा यूट्यूब चैनल जो कि आपके लिए आता है quality content twenty four seven, that too without any kind of subscription. That means अगर आप यहाँ पे आके दो तीन वीडियो देखते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपसे कोई सब्सक्रिप्शन मांगा जाएगा या आपसे कोई एक पर्टिकुलर पैसा मांगा जाएगा। Total and total free education है आपके बेटरमेंट के लिए, आप ही के लिए। पूरा पूरा जो कोर्सेज है वो सब फ्री चलाते हैं magnet brains. आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं indian judiciary के बारे में। कंप्लीट करेंगे पूरा का पूरा supreme court, देखेंगे हर एक आर्टिकल्स और पावर्स और क्या क्या चीजें होती है supreme court में, पूरा का पूरा देखने वाले जजेस से लेके उनकी पावर शक्तियां कैसे बढ़ाई जा सकती है, कैसे कम करी जा सकती है। कम तो ऑफकोर्स नहीं हो सकती, बढ़ाई जा सकती है पावर, बट पावर ना बढ़ाना भी कहीं ना कहीं क्या है, थोड़ा बहुत रिस्ट्रिक्शन है, थोड़ा बहुत अंकुश है। तो चलिए आज इस पूरे के पूरे चैप्टर को हम देखेंगे पूरे डिटेल तरीके में। चलिए चालू करते हैं हम आज का वीडियो। सबसे पहले हम indian judiciary की बात करते हैं तो इंटीग्रेटेड हमारे यहाँ judiciary है। That means हमने क्या है, पावर डिवीजन बिल्कुल भी नहीं करा है। जैसे कि हम जब गवर्नमेंट या फेडरलिज्म की बात करते हैं तो हमारे गवर्नमेंट के अलग अलग क्या होते हैं, लेवल्स होते हैं, ठीक है। judiciary की जब मैं बात करता हूं तो हमारे यहाँ पे लेवल्स नहीं है, एक इंटीग्रेटेड judiciary ही है, ठीक है। इंटीग्रेटेड होने के साथ साथ जो हमारी judiciary कैसी है, इंडिपेंडेंट है। That means इसको पूरे के पूरे जो उसकी पावर्स हैं, जो शक्तियां हैं, उसको कहाँ से मिलती हैं, तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से मिलते हैं। ये इंश्योर करता है इसकी क्या, एक इंडिपेंडेंस। साथ ही साथ अदर प्रोविजंस भी ऐसे होते हैं supreme court के कि भाई उनसे क्या होती है, इनकी इंडिपेंडेंस सिक्योर होती है। आगे इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे कैसे इनकी इंडिपेंडेंस जो है बनाई जा सकती है और बेसिकली सिक्योर करी जा सकती है। फिलहाल के लिए हम ये समझते हैं इंटीग्रेटेड और इंडिपेंडेंट ये दो चीजें जो हैं ये कहां से इंस्पिरेशन आती है, कहां से लेते हैं, कौन कौन से अलग कंट्रीज के प्रोविजंस हैं। सबसे बात करते हैं इंटीग्रेटेड judiciary system के बारे में, ठीक है। तो वो हमने ली है कौन से, Government of India Act nineteen thirty five. Government of India Act nineteen thirty five याद करिएगा, जब हमने बात करी थी पूरे के पूरे इंस्पिरेशंस या फिर सोर्सेज या फिर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन के, तब हमने ये एक्ट देखा था कि जिसमें ऑलमोस्ट दो सौ आर्टिकल्स क्या होते हैं, सीधे सीधे हम उठा के इसको अपने इंडियनाइज्ड फॉर्म में अडॉप्ट कर लेते हैं। तो Supreme Court at top, then high court and then series of subordinate court. क्या होगा, सबसे पहले कौन सा होगा, supreme court, फिर आते हैं हाई कोर्ट और फिर फाइनली सबऑर्डिनेट कोर्ट। ये सीरीज हो जाता है पूरा का पूरा क्या, इंटीग्रेटेड judiciary का। सबसे ऊपर supreme court रहेगा, that means high court और सबऑर्डिनेट को क्या कर सकते हैं, इनकी supreme court की बात को नहीं टाल सकते। फिर आते हैं हमारे हाई कोर्ट। हाई कोर्ट क्या होते हैं, बेसिकली एक स्टेट में हाईएस्ट जुडिशियल अथॉरिटी होते हैं। तो सबऑर्डिनेट कोर्ट जो है वो हाई कोर्ट की बात को नहीं टाल सकता। साथ साथ हमारे यहाँ पे क्या आते हैं, सबऑर्डिनेट कोर्ट्स आते हैं जो कि छोटे मामले सुना करते हैं, ठीक है। चलिए यू एस ए से क्या है, हमने इंडिपेंडेंस ऑफ judiciary लिया है। कहां से लिया है इंडिपेंडेंस?
United States of America से। और इंटीग्रेटेड इंटीग्रेटेड फॉर्म हमने कहां से लिया है? तो Government of India Act nineteen thirty five से लिया है, ठीक है। चलिए यू एस ए में क्या judiciary system होता है हम देखते हैं। यू एस ए में जो फेडरल लॉज हैं, that means तो पूरे के पूरे एक जो फेडरेशन का जो बना हुआ यू एस ए, उसके लॉज जो हैं वो फेडरल judiciary इन्फोर्स करेगा और उसको अप्लाई करेगा। कौन करेगा? यू एस ए में फेडरल लॉज को फेडरल judiciary करेगा। वहीं जब हम स्टेट की बात करते हैं तो स्टेट लॉज को इन्फोर्स करने वाला कौन है? तो स्टेट judiciary है। मतलब ये दो अपने आप में क्या है, डिफरेंट बॉडीज है और ज्यादातर मामलों में ये आपस में इंटरफेयर बिल्कुल नहीं करते। जब हम इंडिया की बात करते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हाई कोर्ट का डिसीजन लिया हुआ है, आप कहाँ अपील कर सकते हो, इसको supreme court में कर सकते हो, ठीक है, या फिर एक बड़ी बेंच बना के कर सकते हो। हाई कोर्ट का जैसा जो मामला है, अगर मान लीजिए Bhopal high court sorry Jabalpur high court ने क्या किया, एक कोई डिसीजन दिया है, तो उसके अगेंस्ट अपील आप कहाँ दिल्ली, बॉम्बे या कैलकाटा हाई कोर्ट में भी कर सकते हो एक बड़ी बेंच बना के, या आप सीधा supreme court में भी जा सकते हो। सेम केस सबॉर्डिनेट कोर्ट का अगर अगेंस्ट में आपको डिसीजन जाना है तो आप हाई कोर्ट में जा सकते हो। supreme court के डिसीजन के अगर अगेंस्ट आपको अपील करनी है तो वो supreme court में ही होगी। अलग अलग प्रोविजंस है, स्पेशल लीव पिटिशंस है, ये सब हम आगे देखेंगे कि क्या क्या ऐसे प्रोविजंस हो सकते हैं कि क्या हम supreme court के डिसीजन को चैलेंज कर सकते हैं और क्या उसको पलटा जा सकता है। ये सब चीजें आप हम इस आगे वीडियो में देखने जा रहे हैं। फिलहाल के लिए ये समझिए कि in India there is a unified judiciary and one system of fundamental law and justice, ठीक है, कोई भी अलग चीजें नहीं है। हम कोशिश कर रहे हैं किसकी तरफ, यूनिफॉर्म सिविल कोड। ये क्या है, हमारा अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है कि हमारे यहाँ पे जितने भी सिविल कोड्स हैं, ठीक है, वो यूनिफॉर्म अप्लाई हो हर एक स्टेट में, हर एक रीजन में। तो इसकी तरफ हम बढ़ रहे हैं, इसलिए हम बोल रहे हैं कि जो हमारे यहाँ जो लॉ है, जो जस्टिस है, वो क्या है, फंडामेंटल ही है। नेचुरल जस्टिस के बेसिस पे हम काम करते हैं। अब इस पर्टिकुलर वीडियो में आपको दो टर्म बहुत देखने को मिलेंगे, एक आएगा सिविल मैटर और एक आएगा क्रिमिनल मैटर। दोनों में फर्क है, ठीक है, दोनों में क्या है, फर्क आ जाता है। सिविल मैटर्स वो हो गए जो आपस में डिस्प्यूट्स होते हैं, उनको कंसिडर करा जाता है क्या, सिविल मैटर, ठीक है, बेस्ड ऑन म्यूचुअल क्लेम्स और डिस्प्यूट्स, ठीक है। इसका जो रहेगा it will be the power of court to determine the nature. मान लीजिए कोई जमीन का लफड़ा हो जाता है, दो पार्टीज होती हैं और आपस में एक दूसरे का सर फोड़ देते हैं, ठीक है, तो उस केस में इसको क्या सिविल मैटर में ट्रीट करा जाए या क्रिमिनल मैटर में ट्रीट करा जाए, ये पावर किसके पास होगी, कोर्ट के पास होगी डिफाइन करने के लिए, ठीक है। judiciary अपने आप में क्या, जब मैं डिफाइन करता हूँ judiciary टर्म को, तो जितने भी हमारे जजेस हैं, जो अभी हमारा कोर्ट सिस्टम है, उन सबको मिला के judiciary बोला जाता है। तो जो power of court to define the nature of this particular matter, ये सिविल में ट्रीट करा जाएगा या क्रिमिनल में। चलिए, no physical punishment can be given. अगर आप कोई भी सिविल ऑफेंस करते हैं आपको फिजिकल पनिशमेंट नहीं दी जाएगी, that means jail आपको नहीं होगी, कैपिटल पनिशमेंट नहीं होगी, ज्यादा से ज्यादा कुछ फाइन लगाया जाएगा जो कि आपको कोई पर्टिकुलर टाइम पे पे करना होगा। नहीं कर पाते हैं तो फिर उसकी अलग प्रोसीजर हो जाती है, ठीक है। चलिए, ये हो गया हमारे सिविल मैटर्स। क्रिमिनल मैटर्स की जब मैं बात करूं, कुछ ऐसे ऑफेंसेस जो बहुत ही हीनियस नेचर के होते हैं, बहुत ही घिनौने होते हैं, उनको कंसिडर करा जाता है किसमें, क्रिमिनल मैटर्स में। साथ साथ ऐसे मैटर्स जो हमारे इंडियन पीनल कोड में दिए गए हैं, I P C. Indian penal code का शॉर्ट फॉर्म क्या है, I P C. तो जब आप मूवीज वगैरह देखते हैं कि I P C की धारा तीन सौ अठहत्तर लगाई जाए, I P C की धारा दो सौ चौसठ लगाई जाए, तो ये बेसिक I P C का फुल फॉर्म क्या है, इंडियन पीनल कोड। कब बना था ये, अठारह सौ छिहत्तर में। That means इसको किसने बनाया था, तो हमारे ब्रिटिशर्स ने बनाया था, ठीक है, डेवलप्ड बाय ब्रिटिशर्स। अब आप सोचिए ये दो हज़ार बाईस चल रहा है और ये I P C हमारी अठारह सौ छिहत्तर की बनी है, बट इनफैक्ट उस टाइम पे भी जिन, जिन्होंने भी इस I P C को बनाया था उसने अपनी इतनी फ्यूचरिस्टिक सोच रखी थी उस टाइम पे कि भाई साहब हर एक क्राइम जो पॉसिबल है ना वो इस I P C में डिफाइंड है। अगर मान लीजिए कोई एक नया टाइप का क्राइम आता है जो कि किसका मैटर रहेगा, क्रिमिनल मैटर रहेगा, तो अगेन हम इस I P C को अमेंड करके उसमें ऐड कर सकते हैं। या फिर मान लीजिए ऐसा कोई लॉ है जो आज की डेट में वैलिड नहीं है, ठीक है, जैसे I P C की ग्यारह एक सौ ग्यारह थी, दफा एक सौ ग्यारह थी जो कि आपके L G B T Q community के अगेंस्ट थी, तो उसको अब इस टाइम के हिसाब से देख के उस चीज को हटा दिया गया। तो ऐसे एड ऑन या रिमूवल I P C में पॉसिबल है थ्रू अमेंडमेंट, ठीक है। और ये अमेंडमेंट कौन करेगा, तो पार्लियामेंट करेगा, ठीक है। अमेंडमेंट कौन करेगा, तो पार्लियामेंट करेगा। judiciary भी इसको वो ऑथराइज कर सकती है कि ये पर्टिकुलर लॉ अब लागू नहीं है, बट हाँ कुछ ऑन एड ऑन करना है तो अगेन अमेंडमेंट होगा, ठीक है। चलिए, so all those offences mentioned in the I P C eighteen seventy six और under any act or law specifying it as a criminal offence. जैसे कि मान लीजिए एक S C S T atrocities act हमारे यहाँ लागू होता है, जिसमें कि एक एस सी या एस टी कम्युनिटी के बंदे को अगर अगेंस्ट आप कोई ऑफेंस करते हो तो उसको नॉन बेलेबल ऑफेंस माना जाता है, साथ ही साथ क्रिमिनल नेचर का माना जाता है। अब ये ऑफेंसेस की पूरी डिटेल दी हुई कि क्या क्या चीजों को ऑफेंस माना जाएगा। अब देखिए, अब क्या है ना, इसमें कुछ ऐसी चीजें भी है जिसको कई बार अगर आप जनरल और जनरल के बीच में हो जाती है तो उसको सिविल मैटर में लेंगे, बट अगर आप उसको एक एस सी या एस टी कैटेगरी के अगेंस्ट पर्सन के कर, करते हो तो उसको क्रिमिनल में लेंगे, ठीक है। तो अगर ऐसा कोई लॉ आ जाता है या ऐसा कोई एक्ट आता है जो कि स्पेसिफाई करता है कि ये पर्टिकुलर जो एक्शन है किसी एक पर्सन का उसको क्रिमिनल में डील करा जाएगा, तो ऐसे लॉ भी क्या जाएंगे, ऐसे ऑफेंसेस भी किसमें आ जाएंगे, आपके क्रिमिनल मैटर्स में आ जाएंगे। प्रोसीजर टू प्रोसिक्यूट, ठीक है, is mentioned in criminal procedure code. Criminal procedure code को क्या बोलते हैं, C R P C, इसको ऐसे लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? आर रहेगा जो स्मॉल रहेगा, ठीक है, क्रिमिनल का सी आर स्मॉल रहेगा और पी सी रहेगा, ठीक है। तो criminal procedure code of nineteen seventy three ये कब आता है हमारे यहाँ? नाइनटीन सेवेंटी थ्री में इसको बनाया जाता है। तो ऐसे बेसिकली क्या होता है, ये लॉज जो I P C में है या कोई एक्ट में है या कोई लॉ में है, ये सब कहाँ पे आएंगे? आपके क्रिमिनल मैटर्स में आएंगे। प्रॉपरली क्या डेफिनेशन होनी चाहिए ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन डिफाइन नहीं करता। चलिए चलिए अब क्लासिफिकेशन ऑफ ऑफेंस देखते हैं कि ऑफेंस भी कितने टाइप के होते हैं। हमने अभी नेचर देखा, ठीक है, इस प्रीवियस स्लाइड में हमने क्या देखा है, टाइप्स ऑफ केस देखा है या फिर आप कह सकते हो नेचर ऑफ केस देखा है, ठीक है। अब हम क्या देखने जा रहे हैं अगली स्लाइड में, हम देखने जा रहे हैं क्लासिफिकेशन ऑफ ऑफेंस, मतलब कितने टाइप के हो सकते हैं। सबसे पहला ऑफेंस होता है बेलेबल ऑफेंस। बेलेबल ऑफेंस वो होता है जिसमें कि आपको क्या होती है, पुलिस बेल दे सकती है सर्टेन कंडीशंस पे, ठीक है। कौन बेल देगा? पुलिस बेल देगी, ठीक है। तो वो हो गया क्या आपका बेलेबल ऑफेंस, ठीक है। मतलब जिसमें आप क्या कर सकते हो, थाने में जाके कुछ या तो राशि जमा कर सकते हो या किसी का स्टेटमेंट जमा कर सकते हो, कोई आपकी गारंटी लेता है, ऐसी अलग अलग conditions depending on the crime, ठीक है, again depending on the crime और डिपेंडिंग अपॉन the police, तो अलग अलग कंडीशंस क्रिएट करी जा सकती है जिसके बेसिस पे आपको बेल कौन प्रोवाइड करेगा, तो आपको बेल प्रोवाइड करेगा पुलिस। तो पुलिस में grant bail on certain grounds and condition. Next आता है नॉन बेलेबल। नॉन बेलेबल जैसे कि नाम से आपको समझ में आ रहा है कि इसमें बेल नहीं मिलेगी, ठीक है। बेसिकली बेल तो मिल जाएगी बट इसमें police can not grant bail, ठीक है। इस केस में पुलिस आपको बेल नहीं दे सकती अगर आपने एक ऐसा नॉन बेलेबल ऑफेंस, जो कि अभी मैंने बात करी थी S C S T atrocities act में, उसमें जो भी जो एक्शंस हैं जो उसको डिफाइन करा गया है एज अ क्रिमिनल नेचर, वो साथ साथ नॉन बेलेबल टाइप के ऑफेंस भी हैं। That means अगर आप कोई ऐसा एक्ट कर देते हैं जो कि S C S T atrocities act में एज अ क्राइम है, तो उस केस में आपको बेल नहीं मिलेगी। That means police आपको बेल नहीं दे सकती। बेल कौन देगा? Only a magistrate can grant a bail in court. कौन बेल देगा? मजिस्ट्रेट देगा, और कहां देगा? कोर्ट में देगा, ठीक है। That means उस दौरान के लिए जब तक आप कोर्ट में पेश नहीं होते आपको हवालात में बैठना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आता है कंपाउंडेबल टाइप का, ठीक है। Compoundable case, matter solvable through mutual agreement और बाय लेविंग कॉम्पनसेशन। मान लीजिए कि भाई हमारा और आपका एक्सीडेंट हो जाता है, ठीक है, तो कंपाउंडेबल वो क्या हो जाएगा, एक टाइप का कंपाउंडेबल ऑफेंस हो जाएगा, क्योंकि अल्टीमेटली उसको सेटल करा जा सकता है, ठीक है। मान लीजिए आप डैमेज पे करने के लिए नहीं रेडी हैं, मैं भी डैमेज पे करने के लिए रेडी नहीं हूं, तो अल्टीमेटली हम कोर्ट जाएंगे, कोर्ट को डिसाइड करेंगे। कोर्ट बोलेगा भाई साहब आपकी गाड़ी मैं सुधरवा दूं, मेरी गाड़ी आप सुधरवा दो, खत्म करनी। That means matter क्या हो गया, सॉल्व हो गया। या फिर क्या हो सकता है, हमारे ऊपर कोई एक पर्टिकुलर फाइन लग सकता है। तो ऐसे मैटर्स जो होते हैं जो कि सॉल्वेबल होते हैं आपस में बातचीत करके या एग्रीमेंट करके, ऐसे मैटर्स क्या होते हैं आपके कंपाउंडेबल होते हैं, ठीक है। चलिए नॉन कंपाउंडेबल, अगेन जिसमें क्या हो सकता है, कोई भी एग्रीमेंट नहीं हो सकता, जिसमें फाइनल डिसीजन अपना judiciary ही देगा, वो भी एक प्रॉपर डिग्री के साथ या वर्डिक्ट के साथ। That means written judgement आएगा यहाँ पे किसका, judiciary का। तो ऐसे केसेस कैसे होते हैं, non compoundable. So no agreement, ठीक है, can not withdraw case, कोई भी एग्रीमेंट नहीं हो सकता। अगर आप एक नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस की एफ I R करते हैं तो आप उसको विड्रॉ नहीं कर सकते। क्या नहीं कर सकते, उसको विड्रॉ नहीं कर सकते, ठीक है। Final decision to be given by court, ठीक है, final decision is to be given by court. Final decision कौन देगा, तो कोर्ट ही देगा, ठीक है। चलिए, कॉग्निजेबल ऑफेंस, अगेन कुछ ऐसे हीनियस क्राइम जिसमें क्या होता है कि बहुत, जैसे मान लीजिए रेप केस है फॉर एग्जांपल, ठीक है, तो एक बहुत ही ऐसा क्राइम माना जाता है जो कि इंसान के खिलाफ नहीं समाज के खिलाफ भी माना जाता है। तो ऐसे हीनियस क्राइम बेसिकली अगर कुछ होता है तो हमने छूट दी है किसको, पुलिस को, कि विदाउट प्रॉपर फॉर्मेलिटीज वो अपनी इन्वेस्टिगेशन क्या कर सकता है, शुरू कर सकता है। That means F I R की जरूरत नहीं है, जैसे उसको खबर मिलती है वो तुरंत छानबीन कर सकते हैं, कोई भी टाइप की फॉर्मेलिटी उनको कंप्लीट करना अनिवार्य नहीं है। बाद में जरूर जब वो एक पर्टिकुलर डिसीजन पे पहुंचते हैं तब अपनी फॉर्मेलिटीज वो कंप्लीट कर सकते हैं, बट इनिशियली उस केस को सॉल्व करने के लिए, या आप कह लीजिए कि तुरंत वो चीज़ की जजमेंट आ सके, कम से कम टाइम लग सके, इसके लिए क्या हो सकता है, उनको छूट मिलती है। तो ऐसे ऑफेंसेस जो होते हैं कैसे होते हैं, ज्यादातर हीनियस क्राइम होते हैं, ठीक है। इसमें the police can conduct investigation without any kind of formalities. वहीं आता है एक नॉन कॉग्निजेबल, अगेन नाम से समझ में आ रहा है नॉन कॉग्निजेबल कैसा हो जाएगा, जिसमें कि प्रॉपर पेपर वर्क चाहिए, प्रॉपर फॉर्मेलिटीज चाहिए, वो वाले केस किसमें आ जाएंगे, नॉन कॉग्निजेबल में जाएंगे, ठीक है। तो ये हैं हमारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्या आपके offences, various classification of offences. पिछले वाले में हमने देखा था क्या, नेचर ऑफ ऑफेंसेस, अभी हम देखना अलग टाइप के ऑफेंसेस। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, अगेन हम judiciary पे आते हैं वापस से। हमने केसेस समझ लिए, क्रिमिनल क्या होते हैं, सिविल क्या होते हैं, cognizable, compoundable, non compoundable, bailable, non bailable, सब चीजें हमने देख ली, ठीक है। अब देखते हैं हमारा इंट्रोडक्शन अबाउट judiciary. आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं supreme court के बारे में। supreme court आता है आर्टिकल नंबर एक सौ चौबीस से एक सौ सैंतालीस के बीच में और part five of Indian constitution के बीच में आता है, ठीक है। हाई कोर्ट की बात करें तो पार्ट सिक्स में आता है हाई कोर्ट का आर्टिकल नंबर दो सौ चौरासी से लेकर दो सौ इकतीस। Finally subordinate court again उसके नीचे पार्ट सिक्स में ही आता है आर्टिकल दो सौ तैंतीस से लेकर दो सौ सैंतीस। Apart, excuse me, apart from traditional judiciary, Parliament by forty-second Constitutional Amendment nineteen seventy-six created tribunals. ये ट्रिब्यूनल्स बेसिकली समझिए क्या होता है, ये एक क्वासी जुडिशियल बॉडी होते हैं। क्वासी का मतलब अगेन आधा अधूरा, ठीक है। इनके पास क्या होता है, शक्ति रहती है किसी एक पर्टिकुलर मैटर पे डील करने के लिए। ट्रिब्यूनल्स बेसिकली किसी स्पेसिफाइड पर्पस के लिए ही बनाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हमारे यहाँ पे नर्मदा नदी है, ओरिजिनेट एम पी में होती है, बट अल्टीमेटली कहाँ जाके बहती है, गुजरात के खंबात की खाड़ी में, ठीक है। तो that means उस पर गुजरात, उसके पानी पे गुजरात का भी हक है, उसके पानी पे एम पी का भी हक है, और थोड़ा बहुत महाराष्ट्र के एरिया भी कवर करती है, ठीक है। तो अब ये डिस्प्यूट अराइज हो जाता है तीन स्टेट के बीच में कि भाई साहब कौन कितना परसेंटेज ऑफ पानी यूज करेगा या कैसे यूज करेगा। मान लीजिए अगर हम डैम बना देते तो आगे तो पानी नहीं जा पाएगा, राइट। तो ऐसे ही एक कावेरी वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल भी बना हुआ है। एक आपको बहुत फेमस ट्रिब्यूनल है एन जी टी, ठीक है, मतलब ग्रीन ट्रिब्यूनल बना हुआ है, किसकी, पर्यावरण की रक्षा के लिए बना हुआ है, ठीक है। तो ऐसे किसी स्पेसिफिक पर्पस पे क्या होता है, जो हमारे पार्लियामेंट है उन्होंने क्या करा है, एक ट्रिब्यूनल बनाने की सोची है, ठीक है। ये बेसिकली क्या होता है, क्वासी जुडिशियल बॉडी है, ये किसी को फिजिकल पनिशमेंट नहीं दे सकती। इनके पास हालांकि हाई कोर्ट के बराबर की पावर होती है, बट ऑफ सिविल नेचर, ठीक है। क्या पावर होती है इनकी, power of high court of civil nature, ठीक है। हाँ, जाहिर सी बात है कि ये क्योंकि एक क्वासी जुडिशियल बॉडी है, टोटल जुडिशियल बॉडी नहीं है, तो ये डायरेक्टली किसके अंडर आते हैं, हाई कोर्ट के अंदर, ठीक है। किसके अंडर आएंगे, हाई कोर्ट के अंदर आएंगे। आपको अगर ट्रिब्यूनल के डिसीजन के अगेंस्ट जाना है तो आप किसमें अपील करोगे, हाई कोर्ट में अपील करोगे। supreme court में भी कर सकते हो, बट प्रोसीजर वाइज देखा जाए तो हाई कोर्ट में ही करोगे, ठीक है। ये होता है हमारे ट्रिब्यूनल्स। चलिए, tribunals article number two three twenty three में है, कहां है, थ्री ट्वेंटी थ्री में, created for specific administrative purpose and to solve disputes, vested with power of civil court, ठीक है, added through forty second constitutional amendment nineteen seventy six in part fourteen है। ये जो है ये स्वर्ण सिंह कमेटी, इस कमेटी के रिकमेंडेशन पे हमने क्या बनाया था, हमने ट्रिब्यूनल्स बनाए थे, ठीक है। कौन सी कमेटी है वो, स्वर्ण सिंह कमेटी है, जिसके रिकमेंडेशन पे हमने क्या करा, आर्टिकल नंबर थ्री ट्वेंटी थ्री बनाया और उसको फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी होता है और उसको पार्ट फोर्टीन ए में जोड़ा जाता है। चलिए देखते हैं आप supreme court of India के बारे में। सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर और ऑर्गेनाइजेशन देखेंगे तो आर्टिकल नंबर एक सौ चौबीस से एक सौ अट्ठाईस और आर्टिकल नंबर एक सौ तीस के बारे में बात करेंगे। फिर उसके पावर्स ऑफ supreme court के बारे में बात करते हैं तो आर्टिकल नंबर एक सौ उनतीस, फिर आर्टिकल नंबर एक सौ इकतीस से लेके एक सौ पैंतालीस और फाइनली रूल्स एंड रेगुलेशन की बात करते हैं तो आर्टिकल एक सौ छियालीस और एक सौ सैंतालीस की हम बात करने चले जाते हैं। Supreme Court was inaugurated on twenty eighth January nineteen fifty, ठीक है, succeeding the Federal Court of India. Supreme Court से पहले हमारे हाईएस्ट कोर्ट कौन सा हुआ करता था, तो फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया, ठीक है। मतलब ये कहां था, ये ब्रिटिशर्स ने एस्टैब्लिश करा था, पहले कहां हुआ करता था ये? कैलकाटा, ठीक है। अब मान लीजिए फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया के अगेंस्ट में अगर आपको अपील अपील करनी होती थी इनके डिसीजन में, तो आपको ब्रिटेन जाना पड़ता था और ब्रिटेन के प्रीवी काउंसिल के अगेंस्ट में उनके सामने क्या कर सकते थे आप, फेडरल कोर्ट के लिए अपील कर सकते थे। तो फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया और ब्रिटिश की प्रीवी काउंसिल, इन दोनों को मिला के बेसिकली हमने क्या बना दिया एज हमारा high supreme court of India, ठीक है। तो supreme court of India अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ पचास को इन दोनों को सुपरसीड कर देता है और इंडिया में हाईएस्ट जुडिशियल अथॉरिटी डिक्लेयर हो जाता है। तो ये था बेसिकली क्या थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन अबाउट supreme court. चलिए आगे देखते हैं, अब टेक्निकलिटीज के बारे में चलते हैं, आर्टिकल्स के बारे में चलते हैं about supreme court of India. चलिए ऑर्गेनाइजेशन एंड स्ट्रक्चर की सबसे पहले बात करेंगे तो आर्टिकल नंबर एक सौ चौबीस क्या बोलता है? Establishment and constitution of Supreme Court which is an apex court. Apex court का मतलब क्या हो जाएगा? सबसे टॉप का कोर्ट या सबसे top authority, top authority, food chain में सबसे ऊपर रहने वाला, या आपके लिए टॉप बेस्ट अथॉरिटी क्या हो जाएगी हमारी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, ठीक है। तो आर्टिकल नंबर एक सौ चौबीस के तहत ही बेसिकली हमने क्या करा है, फेडरल कोर्ट और प्रिवी काउंसिल को हटा के एज supreme court हमने एस्टैब्लिश करा है as the most highest appellate court, ठीक है। चलिए article number एक सौ चौबीस सब क्लॉज वन क्या बोलता है? नंबर ऑफ जजेस के बारे में। क्या बोलता है? नंबर ऑफ जजेस के बारे में। तो till two thousand nineteen total number of जजेस कितने हुआ करते थे? Thirty one, that means thirty plus one, ठीक है। अब कितने हो गए? Thirty four including the chief justice of India, that means thirty three plus one. ये स्ट्रक्चर हो गया आज की डेट में किसका? हमारे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का। दो हज़ार उन्नीस तक कितने थे? थर्टी थे। देखिए ऐसा नहीं था कि नाइनटीन फिफ्टी से लेके दो हज़ार उन्नीस तक थर्टी वन थे, बीच बीच में बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए, अल्टीमेटली दो हज़ार उन्नीस तक जो लास्ट फिगर जब अमेंड हुआ था तो वो थर्टी वन था, उसको अमेंड करके अब कितना कर दिया गया तो थर्टी फोर कर दिया गया, that means thirty three plus one, ठीक है। चलिए article number one twenty four second sub clause क्या बोलता है? अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस। तो अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस कौन करेंगे? तो प्रेसिडेंट साहब करेंगे। कौन करेंगे? प्रेसिडेंट साहब करेंगे। आप देखिए अपॉइंटमेंट तो प्रेसिडेंट साहब कर देंगे, बट अगेन उनका नाम कहीं ना कहीं तो रिकमेंड होना चाहिए ना। प्रेसिडेंट साहब भाई कोर्ट टू कोर्ट तो घूमेंगे नहीं कि भाई साहब ये जज अच्छा है ये जज बुरा है, ऐसा कुछ है ना, उनको कुछ ना कुछ क्या होगा, रिकमेंडेशन दिया जाएगा, ठीक है। तो अब रिकमेंडेशन की जब हम बात करते हैं तो एक कॉलेजियम सिस्टम आता है। क्या आता है? कॉलेजियम सिस्टम, ठीक है, for the appointment of जजेस। कॉलेजियम बेसिकली अगेन एक कमेटी ऐसी टाइप की हो जाती है लोगों की जो कि आपस में डिस्कस करके क्या करेगी, रिकमेंड करेगी नाम सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, या फिर आप कह लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस के नाम रिकमेंड करेंगी, भले ही वो चीफ जस्टिस हो या कोई और सीनियर जज हो, ठीक है। चलिए system through which जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट are appointed और ट्रांसफर्ड, ठीक है। तो अगेन एक कॉलेजियम सिस्टम क्या है? एक ऐसा सिस्टम है जिसके थ्रू क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को अपॉइंट करा जाता है, साथ साथ हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी अपॉइंट करा जाता है या उनका ट्रांसफर करा जाता है, ठीक है। चलो बेसिकली क्या होगा इसमें, chief justice of India plus four senior जजेस। कौन होंगे? Chief justice of India plus four senior जजेस of Supreme Court of Supreme Court. In case of transfer and appointment of High Court justice, recommendation is binding if name appear or recommended again. मान लीजिए कि क्या होता है कि ये लोग एक लिस्ट देते हैं, याद रखना जो ये कॉलेजियम लिस्ट देगा ना वो यूनानिमसली देगा, मतलब इसमें से एक भी बंदा ऐसा नहीं होगा जो उन नाम पे एग्री नहीं करेगा। पूरे के पूरे चीफ जस्टिस साहब और जो चार सीनियर जजेस जो ऑनरेबल मेंबर्स रहेंगे ये सब एक ही नाम पे सहमत होंगे, ठीक है। अगर मान लीजिए कोई एक इंसान भी सहमत नहीं होता तो वो लिस्ट दोबारा बनती है, ठीक है। अब in case of transfer and appointment of High Court justice, ठीक है, हाई कोर्ट जस्टिस मतलब वो इंसान जो कि हाई कोर्ट का क्या रहेगा, हेड रहेगा। यहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो chief justice of India head रहते हैं किसके, supreme court के। सिमिलरली हाई कोर्ट जस्टिस की बात करते हैं तो वो हेड रहते हैं किसके, हाई कोर्ट के, ठीक है। रिकमेंडेशन is binding, ठीक है, if the name appears और रीअपियर्स। मान लीजिए कि भाई क्या होता है, ये लोग लिस्ट देते हैं, प्रेसिडेंट साहब उसको बोलते हैं रिकंसिडर कर लीजिए, और फिर मान लीजिए उसका नेम दोबारा आता है तो ये प्रेसिडेंट साहब पे बाइंडिंग होगा कि उसको क्या बनाए, अपॉइंट कर दे एज अ जस्टिस। चलिए appointment of chief justice of India देखते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कैसे अपॉइंट होते हैं। तो president will consult other जजेस ऑफ supreme court, ठीक है, और हाई कोर्ट। अगेन वही वाला होगा, outgoing C J I plus four senior जजेस, ठीक है। अब देखिए ये कॉलेजियम हमने पढ़ा दूसरे के लिए, चीफ जस्टिस में थोड़ा सा चेंज क्या आ जाता है कि ये जो चार जजेस रहेंगे ना, ये या तो supreme court से हो सकते हैं या हाई कोर्ट से हो सकते हैं, ठीक है, ये कहीं से भी हो सकता है। अगेन ये डिसाइड कौन करेगा, प्रेसिडेंट साहब करेंगे, क्योंकि कंसल्ट उसी से करना है, ठीक है। तो या तो क्या होगा, जजेस ऑफ supreme court रहेंगे या हाई कोर्ट के जस्टिस साहब रहेंगे, ठीक है, as necessary and outgoing chief justice of India, मतलब जो चीफ जस्टिस साहब रिटायर होने वाले हैं उनका रिकमेंडेशन भी लिया जाएगा कि भाई आपके बाद किसको चीफ जस्टिस बनाया जाए, ठीक है। Normally the senior most जज of Supreme Court is appointed. Normally क्या होता है, सीनियर मोस्ट जज जो होते हैं हमारे supreme court के, उनको अपॉइंट कर दिया जाता है as chief justice of India, ठीक है। ऑल्दो ऐसा कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस या आप कह लीजिए कॉन्स्टिट्यूशनली ये रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा बिल्कुल नहीं बोलता है कि आप क्या करें कि एक ऐसे इंसान को या फिर आप जो बेसिकली क्या है सीनियर मोस्ट पर्सन को ही अपॉइंट करें। कॉन्स्टिट्यूशनली कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई बाइंडिंग नहीं है। जनरली आमतौर पर प्रैक्टिस चली आ रही है ये एक टाइप की कि सीनियर मोस्ट जज ही जो होते हैं supreme court के वो चीफ जस्टिस बनते हैं। अदर जजेस की मैं बात करूं तो collegium comprising chief justice of India plus four other जजेस ऑफ supreme court और high court, recommend names to president, consult with chief justice of India is mandatory, ठीक है। ये हो गया नॉर्मल कॉलेजियम सिस्टम की जो बात हो रही थी वही था।
चलिए कंट्रोवर्सी की बात करते हैं on recommendation of Chief Justice of India. मतलब आप देखिए यहाँ पे प्रेसिडेंट साहब बना तो रहे हैं, बट सजेस्ट कौन कर रहे हैं, सिर्फ judiciary के मेंबर्स ही सजेस्ट कर रहे हैं। तो इसमें डेमोक्रेटिक प्रोसेस कहाँ रहा, ठीक है। तो इसलिए क्या ये बहुत सारे कंट्रोवर्सीज होते हैं। तो नाइनटीन फिफ्टी से लेके बयासी तक, ठीक है, नाइनटीन फिफ्टी से लेके बयासी तक it dependent upon the discretion of president की सीनियर मोस्ट जज को बनाए या किसी और को बनाए या जो भी चीज है, तो dependent on the discretion of president कि प्रेसिडेंट साहब किसको बनाना चाहते हैं। फिर नाइनटीन एटी टू में आता है फर्स्ट जजेस case, president is not bound on the recommendation. जो भी कॉलेजियम रिकमेंडेशन देगा उसमें ये बोला जाता है कि प्रेसिडेंट साहब will not be bounding on the recommendation that is given, ठीक है। सेकंड जजेस केस आता है नाइंटी थ्री में, जो कि क्या बोलता है कि प्रेसिडेंट साहब अब क्या होंगे, बाउंड होंगे। प्रेसिडेंट साहब क्या होंगे, बाउंड होंगे किसका, टू एक्सेप्ट the recommendation. मतलब प्रेसिडेंट साहब उस रिकमेंडेशन को दोबारा नहीं बोल भेज सकते। थ्री पीपल एडवाइजरी कमेटी बनाई जाएगी जिसमें एक चीफ जस्टिस रहेंगे और दो senior most जजेस ऑफ supreme court रहेंगे। ये लोग क्या करेंगे, ये नाम रिकमेंडेशन करेंगे, ठीक है। थर्ड जजेस केस आता है नाइनटीन नाइंटी एट में, जिसमें कि क्या बोलते हैं, इस कॉलेजियम को बढ़ा के क्या कर दिया जाता है, चार का कर दिया जाता है, कॉलेजियम ऑफ फोर कर दिया जाता है। So even if two जजेस give adverse opinion, that means opposite opinion, recommendation should not be sent. सीधी सी कहानी है, जब तक चारों के चारों एग्री नहीं होंगे तब तक रिकमेंडेशन नहीं भेजी जाएगी। And recommendation is not binding, recommendation is not at all binding on president. चलिए नेक्स्ट आता है ninety ninth constitutional amendment two thousand fourteen. Ninety ninth constitutional amendment two thousand fourteen ये क्या बोलता है, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन ये बनाया जाए, एक ऐसा कमीशन बनाया जाए जो बेसिकली क्या करेगा, आपके अपॉइंटमेंट करेगा ऑफ judiciary, ठीक है। This is to replace the collegium. जो कॉलेजियम बना था फोर जजेस का, इसको रिप्लेस करके क्या बनाएगा, एनजेएसी बनाया जाएगा, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमेटी बनाई जाएगी। बट अल्टीमेटली दो हज़ार पंद्रह में फिर से एक जजेस केस होता है जिसमें इस एनजेएसी को अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया जाता है कि भाई साहब ये कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है, इससे हमारी इंडिपेंडेंस जो है वो इफेक्ट होगी। मान लीजिए इस एनजेएसी में ऑफकोर्स सी बात है कहीं ना कहीं कोई पॉलिटिकल इंसान तो आएगा ही और कहीं ना कहीं तरफ से ये इन्फ्लुएंस भी होगा, ये बायस्ड भी रहेगा। तो अब हमारी क्या इंडिपेंडेंस जो है हमारी judiciary की वो कम होगी। अगर वो कम होती तो वो अपने आप में क्या है, संविधान के खिलाफ है, तो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। तो इस केस से बेसिकली इस नाइंटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट में जो एनजेएसी की बात हुई थी उसको हटा दिया जाता है और वापस से जो कॉलेजियम सिस्टम है उसको अडॉप्ट कर लिया जाता है, ठीक है। चलिए, N J A C act unconstitutional would affect the independence of judiciary, और वापस से कॉलेजियम सिस्टम को क्या कर लिया जाता है, अडॉप्ट कर लिया जाता है। तो ये थी पूरी की पूरी controversy about the appointment of जजेस ऑफ supreme court. चलिए क्रिटिसिज्म ऑफ कॉलेजियम की बात करते हैं तो सबसे पहले बोलते हैं it is not a democratic process. भाई साहब इसमें कहीं भी कहीं से लेके जनता की जो आप बोल रहे हो ना, आप डेमोक्रेसी को सेव कर रहे हो, आप डेमोक्रेटिक कंट्री में रह रहे हो, तो इसमें मल्टीपल लोगों के डिसीजन कहाँ, या फिर रिप्रेजेंटेटिव्स भी जो हम भेज रहे हैं उनका कोई रोल नहीं है। तो it is a democratic, it is not a democratic way, not mentioned in constitution. भारतीय संविधान में कॉलेजियम का कोई भी प्रावधान बिल्कुल नहीं है, तो आप इसको कैसे अडॉप्ट कर सकते हो। Practice of nepotism and personal patronage increase, ठीक है, ये बताया है किसने, लॉ कमीशन ऑफ इंडिया दो हज़ार नौ की रिपोर्ट में इन्होंने बोला है कि इस कॉलेजियम सिस्टम की वजह से क्या हो रहा है, प्रैक्टिस ऑफ नेपोटिज्म। ये नेपोटिज्म याद होगा तो बॉलीवुड में बहुत चला था, ठीक है, वंशवाद मतलब बाप आ रहा है, बाप का बेटा आ रहा है, उसकी बेटी आ रही है, ये आ रहा है, वो आ रहा है। तो practice of nepotism and personal patronage has increased, ठीक है। किसने बोला ये, लॉ कमीशन ऑफ इंडिया ने बोला है, कमीशन बिठाया गया था जिन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट करी थी दो हज़ार नौ में। Recommended without scouting raw talent, ठीक है, रिकमेंडेशन जो जा रही है सी जे आई की तरफ से और फोर सीनियर जजेस की तरफ से, वो अपने आप में सीनियर मोस्ट पे जा रही है, ठीक है। तो जो रॉ टैलेंट है उसको डिस्कवर नहीं करा जा रहा, उसको स्काउट नहीं करा जा रहा, सीधे सीधे क्या हो रहा है, सीनियरिटी के बेसिस पे आप सी जे आई बनाए जा रहे हो। ये है क्या criticism about your collegium system. याद रखना, this is criticism not against the judiciary but against the collegium system. चलिए आर्टिकल नंबर एक सौ पच्चीस क्या बोलता है, सैलरीज एंड अलाउंस डिटरमाइन कौन करेगा, पार्लियामेंट करेगी। Charge upon consolidated fund of India, ये याद करिए, ये संचित निधि हमने पढ़ी थी आर्टिकल नंबर दो सौ छियासठ में, ठीक है। तो इसी पे ये चार्ज होती है और डिटरमाइन कौन करता है, इनकी सैलरी पार्लियामेंट डिटरमाइन करेगी। Can not be varied to their disadvantage, मतलब मान लीजिए अगर इनकी एक जज की सैलरी फिक्स होती है पांच लाख रुपए पर महीने पे, तो आने वाले टर्म्स में जब तक वो जज है उसकी सैलरी पांच लाख ही रहेगी, उसको आप उसके डिसएडवांटेज पे नहीं कर सकते, बढ़ा सकते हो बट आप कम नहीं कर सकते, ठीक है। चलिए article number one twenty six, acting chief justice. मान लीजिए कोई ऐसी पर्टिकुलर सिचुएशन आ जाती है जिसमें सी जे आई साहब या तो बीमार हैं या is not able to perform his duties, या जो भी चीजें हैं, जो भी कंडीशन आ जाती है, उस टाइम पे वो प्रेजेंट नहीं होते हैं। ऐसे केस में एक acting chief justice of India appoint करा जाता है। या फिर मान लीजिए कोई सीट वेकेंट है, अभी तक डिसीजन नहीं हो पाया है, तो ऐसे में कौन आएंगे, acting active sorry acting chief justice आएंगे, ठीक है। चलिए, president can appoint a जज of Supreme Court as acting chief justice of India when office is vacant और chief justice of India is unable to perform duty. In case में कौन अपॉइंट करेगा, प्रेसिडेंट साहब करेंगे।
अगेन जज ऑफ supreme court ही रहेगा। ऐसा नहीं है कि वो खुद बैठ जाएं या किसी दूसरे इंसान को बैठा दें as acting chief justice, बिल्कुल नहीं। कहां से आएगा वो? supreme court में से ही आएगा as an acting chief justice. चलिए आर्टिकल नंबर एक सौ सत्ताईस एड हॉक जजेस। याद करिए जब हमने कमिटीज पढ़ी थी तो हमने इस एड हॉक का मतलब समझा था जो कि है टेम्पररी, ठीक है। मिनिमम कोरम को कंप्लीट करने के लिए, अगेन कोरम क्या हो जाएगा, मिनिमम कोटा ऑफ जजेस, ठीक है। supreme court में वर्क करने के लिए कम से कम मिनिमम नंबर ऑफ जजेस लगते हैं। ऐसे केस में कि भाई साहब मान लीजिए कि अभी थर्टी हमारे पास थर्टी फोर है, right, thirty three plus one total members है, थर्टी थ्री में ये पोस्ट है, बट जरूरी नहीं है कि अभी करंटली हमारे पास थर्टी थ्री जज हो। टोटल नंबर ऑफ जजेस कितने हो सकते हैं, थर्टी थ्री हो सकते हैं, but it is not at all necessary कि अभी हमारे पास क्या हो, थर्टी थ्री ही हो, ठीक है। इन केस मान लीजिए मिनिमम नंबर ऑफ जजेस का कोरम कंप्लीट करने के लिए हमारे पास जज नहीं है, तो टिल then की प्रोसीजर चलता रहे, हम क्या कर सकते हैं, टेम्पररी जजेस भी क्या कर सकते हैं, अपॉइंट कर सकते हैं, ठीक है। When in lack of quorum of permanent chief justice, ठीक है, of India can appoint जज of high court as ad hoc जज, ठीक है। कौन अपॉइंट करेगा? Chief justice of India appoint करेगा जज किसको, ऑफ हाई कोर्ट, ठीक है, कैसा, एज एड हॉक जज, ठीक है। That means for temporary period. Generally एक साल का होता है, एक साल से ऊपर का नहीं होता, बट अगेन एक साल से ऊपर का भी करना है तो वो कर सकते हैं विदाउट पर्टिकुलर नोटिफिकेशन, ठीक है। तो क्या when in lack of quorum of ठीक है, कोरम ऑफ परमानेंट जजेस, ठीक, chief justice of India can appoint justice of high court as ad hoc जज on a temporary basis. Chief Justice of India can do so after consulting Justice of High Court and prior recommendation of President. Prior recommendation किसकी जरूरी है? प्रेसिडेंट साहब की जरूरी है कि भाई साहब मैं क्या हूं, इस पर्टिकुलर जस्टिस को या इस पर्टिकुलर हाई कोर्ट के जस्टिस को supreme court में as an ad hoc जज अपॉइंट करना चाहता हूं, ये प्रायर रिकमेंडेशन लगेगी। साथ साथ उस पर्टिकुलर जज से भी पूछा जाएगा कि क्या आप आना चाहते हो या आप अपनी जगह किसी और को भेज सकते हो, ऐसी भी पूछा जाएगा किससे, उस हाई कोर्ट के जस्टिस से। जजेस so appointed should be qualified to be a जज ऑफ supreme court, ठीक है, they should be qualified to be a जज ऑफ supreme court. अगर वो क्वालिफाई नहीं करते supreme court के जज होने से तो वो एडहॉक जज भी नहीं बन सकते। चलिए आर्टिकल नंबर एक सौ अट्ठाईस क्या बोलता है, अटेंडेंस ऑफ रिक्वायर्ड जजेस, ठीक है। Chief justice of India can request retired जजेस ऑफ supreme court और हाई कोर्ट, कैसे होने चाहिए, ड्यूली क्वालिफाइड, मतलब qualified to be a जज of Supreme Court, to act as a जज of Supreme Court again on a temporary basis on recommendation of president. Recommendation क्या प्रेसिडेंट साहब की लगेगी, प्रायर रिकमेंडेशन लगेगी, और ऐसे जजेस से पूछा जा सकता है जो कि रिटायर हो चुके हैं, ठीक है, क्या हो सकते हैं, रिटायर हो चुके हैं। अगर मान लीजिए कोरम नहीं हो रहा हो कि या मान लीजिए कि भाई साहब कोई ना कोई कमी आ रही हो, तो अटेंडेंस ऑफ रिटायर्ड जजेस का भी प्रावधान हमें कहां देखने को मिलता है, आर्टिकल नंबर एक सौ अट्ठाईस में देखने को मिलता है।
चलिए, क्वालिफिकेशन ऑफ जज, सबसे बड़ा काम, क्या क्या क्वालिफिकेशन हो सकती है एक जज की ऑफ supreme court. ठीक है, सबसे पहले तो होना चाहिए भाई साहब भारत के citizen, he should be a citizen of India. दूसरी कंडीशन में तीन ऑप्शंस है, इन तीन में से कोई एक, ठीक है, या तो वो हाई कोर्ट के जज जस्टिस रहे हो पांच साल के लिए या उससे ऊपर के लिए, ठीक है, मतलब हाई कोर्ट के हेड है ना, जस्टिस की बात कर रहा हूं, या फिर हाई कोर्ट में वो एडवोकेट रहे हो दस साल या उसके ऊपर के लिए, ठीक है, advocate of high court for ten years और मोर, ठीक है, या फिर डिस्टिंग्विश्ड ज्यूरिस्ट, मतलब अपने आप में बहुत अफलातून आदमी, बहुत मतलब हरफन मौला आदमी रहना चाहिए in opinion of president, in opinion of president. President अगर सोचता है कि हाँ यार ये वाला जज बहुत जबरदस्त है, ऐसा है, तो वो इन दोनों कंडीशन को भी नकार सकता है। समझ में आया? तो ये है बेसिकली क्या क्वालिफिकेशन ऑफ जजेस इन supreme court. चलिए आगे बात करते हैं इनके टेन्योर के बारे में। तो मैक्सिमम एज क्या हो सकती है चीफ जस्टिस साहब की? पैंसठ, मतलब पैंसठ की उम्र जैसी उनकी अटेन होती है तो उनको रिटायर होना पड़ता है, उसके आगे तक वो अपॉइंटमेंट नहीं ले सकते। Question regarding to age to be determined by the authority provided by parliament, मतलब पार्लियामेंट ही इस एज को बड़ा कर सकती है या कम कर सकती है। Can resign addressing to president, अगर वो रिजाइन करना चाहते हैं तो प्रेसिडेंट साहब को एड्रेस करके रिजाइन कर सकते हैं। Removed by president on recommendation of parliament, remove कौन करेगा? प्रेसिडेंट करेंगे, बट रिकमेंडेशन किसकी लगेगी? तो पार्लियामेंट की लगेगी। अब इनका रिमूवल प्रोसीजर भी जो होता है वो बहुत मतलब मुश्किल होता है, ऐसा नहीं है कि आप आसानी से किसी भी जज को आप निकाल सको, अपने आप में बहुत कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर होता है जो कि अभी हम देखने जा रहे हैं। चलिए रिमूवल ऑफ जजेस की बात करते हैं, प्रोसेस की बात करते हैं। Removal motion signed by hundred members, ठीक है, जो रिमूवल मोशन आएगा वो कम से कम सौ मेंबर साइन करने चाहिए लोकसभा के केस में। That means अगर रिमूवल मोशन कहां आता है, लोकसभा में आता है, तो उस मोशन पे कम से कम कितने लोगों के साइन होने चाहिए? सौ लोगों के साइन होने चाहिए। और फिफ्टी मेंबर्स फ्रॉम राज्यसभा, अगर वो पर्टिकुलर मोशन राज्यसभा में आता है तो पचास मेंबर ऐसे होने चाहिए जो उस मोशन पर साइन होने चाहिए, ठीक है। And then it should be given to speaker और chairperson, again depending on the house when it the motion is originating. Speaker और chairperson may or may not admit the motion. Speaker अगर अपने डिस्क्रिप्शन पे चाहे तो उस मोशन को खारिज कर सकता है, उसको एडमिट या नहीं एडमिट करने का डिसीजन, सोल डिसीजन किसका होगा, तो स्पीकर या चेयरपर्सन का ही होता है। मान लीजिए अगर वो इस मोशन को एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है, तो ये क्या करेंगे, तीन मेंबर की कमेटी बनाएंगे, ठीक है, three member committee will be constituted to investigate the charges. जो भी चार्जेस इन पे लगे हैं उसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए तीन मेंबर की कम्युनिटी जो है, कमेटी जो है वो बनाई जाएगी। किसके द्वारा? तो हमारे चेयरमैन साहब या स्पीकर साहब द्वारा। चलिए, committee comprising chief justice of India और जज ऑफ supreme court. मान लीजिए कि अब किसी जज के अगेंस्ट ही कमेटी बैठी है तो उस केस में चीफ जस्टिस बैठेंगे, ठीक है। मान लीजिए चीफ जस्टिस के अगेंस्ट बैठी है तो उस केस में जज ऑफ supreme court बैठेंगे, ठीक है, plus justice of high court रहेंगे किसी एक पर्टिकुलर हाई कोर्ट के, साथ साथ डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट, कोई एक ऐसा पर्टिकुलर पर्सन जो कि judiciary से मे बी ना बिलोंग करे, जरूरी नहीं है कि बिलोंग करेगा ही करेगा, हो सकता हो नहीं भी बिलोंग करे, बट तीसरा बंदा ऐसा बिठाएंगे जो कि क्या हो अपने आप में एक डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट हो। If committee finds the accused guilty, ठीक है, if committee finds the accused guilty, house considered the motion as passed, ठीक है। अब क्या होगा, उस मोशन पे वोटिंग होगी, क्या होगा, वोटिंग होगी, तो by each house by special majority, ठीक है, स्पेशल मेजोरिटी मतलब टू थर्ड मेजोरिटी से पास उस मोशन को होना पड़ेगा ईच हाउस से, याद रखिएगा किसी एक हाउस से नहीं, ईच हाउस से, ठीक है। हु, ठीक है, then will be presented to the president who then will release orders of removal. तो मतलब ये अपने आप में क्या है, कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर है कि भाई साहब देखिए सबसे पहले तो एडमिशन की बात होती है या फिर इसको लेने की बात होती है, तो यहीं पे बहुत डिफिकल्ट है सौ मेंबर का साइन लेना या पचास मेंबर का साइन लेना। दूसरी चीज, इस चीज को ये वाला जो पॉइंट है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। मान लीजिए स्पीकर चेयरमैन बोलता है करना नहीं या तुम फालतू एक्यूजेशन लगा रहे हो, मैं इसको एक्सेप्ट नहीं करूंगा, तो बिना किसी बेसिस के, बिना किसी एक्सप्लेनेशन के वो इसको खारिज कर सकता है। दूसरी चीज, मान लीजिए इसको एक्सेप्ट भी कर लिया, कमेटी बन जाती है, तो वो कमेटी भी अपने आप की रिपोर्ट सेंड करेगी, उस पर फिर फर्दर मोशन जो है उसको वोटिंग होगा। वोटिंग जो है स्पेशल मेजोरिटी से पास होना चाहिए, सिंपल से नहीं। और साथ साथ हर एक इंडिविजुअल हाउस में, मतलब मान लीजिए लोकसभा में जो था टू थर्ड मेजोरिटी से पास हुआ, फिर मान लीजिए ये जाता है राज्यसभा, ठीक है, तो वहां पे भी टू थर्ड मेजोरिटी से पास होना चाहिए। जॉइंट सिटिंग का कोई प्रावधान इसमें बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। चलिए सीट ऑफ supreme court की बात करता हूं, तो supreme court कहां कहां बैठेगा, तो it shall sit in Delhi, ठीक है, और other places in India decided by the chief justice of India. Decide कौन करेगा, चीफ जस्टिस साहब करेंगे, ठीक है, with approval of president, with approval of president. तो ये हो जाता है क्या आपका पूरा सिटिंग। मतलब हम देखते हैं ना कि कई बार हाई कोर्ट्स की डिविजनल बेंचेस बैठती हैं, ठीक है, तो वही बात की बात हो रही है सीट की। भाई साहब ये लोग बेसिकली इनका ऑफिस रहेगा कहाँ कहाँ, मेन तो दिल्ली में रहेगा, ये कॉन्स्टिट्यूशन ही बोल रहा है, साथ साथ ऐसी जगह पे भी रह सकता है जहां पे चीफ जस्टिस साहब चाहते हैं। अगेन परमिशन किसकी लगेगी, प्रेसिडेंट साहब की। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट पे, बहुत ही यहाँ से बहुत ज्यादा क्या होता है क्वेश्चंस उठाए जाते हैं कि supreme court के पास कौन कौन सी पावर है और उन पावर्स का मतलब क्या होता है। तो Supreme Court is also interpreter of constitution and guarantor of fundamental rights. Apart from these all powers that you can see, original jurisdiction, writ jurisdiction, appellate, advisory, constitutional interpretation, सब चीज कोर्ट क्या करेगा, कॉन्स्टिट्यूशन का फाइनल इंटरप्रेटर रहता है।
जो भी इंटरप्रिटेशन किसी एक पर्टिकुलर टर्म का डेफिनेशन देना हुआ, किसी एक पर्टिकुलर लाइन का मतलब समझाना हुआ, फाइनल इंटरप्रिटेटर कौन होगा? तो हमारा supreme court ही होगा। और इस इंटरप्रिटेशन के अगेंस्ट आप बिल्कुल भी नहीं जा सकते, ठीक है। साथ साथ गारंटर ऑफ फंडामेंटल राइट्स, याद करिए आर्टिकल नंबर थर्टी टू, यहां पे बात हुई थी कि भाई साहब supreme court of India guarantee लेता है कि आपकी फंडामेंटल राइट्स का अधिकार जो है वो आप तक बना रहेगा, उसको वायलेट नहीं करा जाएगा, उसका किसी भी तरीके से हनन नहीं होगा। अगर आपके पास हनन होता है इन सब आपके फंडामेंटल राइट्स का, आपके पास क्या है, सीधा राइट है supreme court पे आने का, सीधा राइट है कहां आने का, supreme court पे आने का, ठीक है। चलिए एक एक करते हैं, इनकी पावर्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले देखिए आर्टिकल देख लो, ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन की बात करते हैं तो आर्टिकल नंबर एक सौ इकतीस में आता है। रिट जुरिस्डिक्शन की बात करते हैं आर्टिकल नंबर बत्तीस, जैसा भी मैंने बताया हेबियस कॉर्पस, मैंडामस, सर्सरी, ये वाली जो रिट्स होती हैं ये इशू कर सकते हैं। साथ साथ आर्टिकल नंबर एक सौ उनतीस भी रिट से ही इशूड है। अपीलेट जुरिस्डिक्शन की बात करते हैं तो आर्टिकल नंबर एक सौ बत्तीस और एक सौ छत्तीस की बात होती है। एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन की बात करें तो आर्टिकल नंबर एक सौ तैंतालीस। ये एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन याद हो तो हमने पिछले वीडियो में जब हम बात कर रहे थे अटॉर्नी जनरल साहब के बारे में, उसमें भी हमने डिस्कस करा था। साथ साथ court of record article number एक सौ उनतीस आ जाएगा। जुडिशियल रिव्यू, इसका बहुत सारे आर्टिकल्स जुडिशियल रिव्यू के क्या देते हैं, पावर देते हैं, कोई एक पर्टिकुलर आर्टिकल बिल्कुल नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरप्रिटेशन अगेन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बोला गया है, और अदर पावर्स जो आ जाती है इनके पास वो सब एक एक करके इनकी पावर देखेंगे। सबसे पहले आता है ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन, ठीक है। ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन का मतलब यहाँ पे होता है, चलो समझो, लिखने की जरूरत नहीं, यही लिखा हुआ है, dispute between centre and one or the more state, ठीक है। ऐसा केसेस जिसमें सेंटर और स्टेट के बीच में डिफ्यूज क्या आ रहा है, डिस्प्यूट आ रहा है, ठीक है। साथ साथ centre sorry state versus state, ठीक है, दो स्टेट के बीच में डिस्प्यूट आ जाता है, ऐसे केसेस। साथ साथ वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स, ऐसे केसेस। तो इन ये जो आपके तीन चार टाइप के जो केसेस बन रखे हैं, ठीक है, इन मामलों में Supreme Court has exclusive original jurisdiction. Exclusive का मतलब क्या हो गया? Exclusive mean only Supreme Court can hear the dispute. That means अगर स्टेट वर्सेस स्टेट का डिस्प्यूट होता है तो वो किसी हाई कोर्ट में नहीं जाएगा, किसी सबॉर्डिनेट कोर्ट में नहीं जाएगा, वो कहां जाएगा? supreme court में, ठीक है। अगर साथ ही में अगर centre versus one or more state होता है, ठीक है, तो वो केस भी कहां जाएगा? तो सीधा आपका जाएगा supreme court में, ना कि किसी और हाई कोर्ट में या सबॉर्डिनेट कोर्ट में। ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन का मतलब ये होता है power to hear such cases in the first instant, मतलब सबसे पहले ही इनको दिया जाएगा, सबसे पहले प्रायोरिटी ऐसे केसेस को दी जाएगी। ये है आपका क्या, ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन, ठीक है। दो चीजें टर्म सामने आती हैं, एक तो एक्सक्लूसिव और एक ओरिजिनल, ठीक है। एक्सक्लूसिव का मतलब है कि सिर्फ यही सुनेंगे, एक्सक्लूसिवली इन्हीं के पास पावर है ऐसे केसेस सुनने की। ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन का मतलब यह है कि इनका गठन ही बेसिकली जो है, इनको प्रायोरिटी अगर देनी होगी तो वो इन्हीं केसेस पे प्रायोरिटी देंगे।
चलिए, does not extend to the following, मतलब जो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है ये फॉलोइंग केस में नहीं लग सकता। Dispute arising on pre constitutional treaties, agreements etcetera, मतलब ऐसा कोई डिस्प्यूट अराइज हो रहा है किसकी वजह से, प्री कॉन्स्टिट्यूशनल मतलब बिफोर बेसिकली नाइनटीन फोर्टी सेवन। हालांकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन नाइनटीन फोर्टी नाइन में बना था, तैयार हुआ था, बट हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली इसी टाइम पे चालू हो गई थी। तो बिफोर नाइनटीन फोर्टी सेवन के टाइम पे अगर कोई इंडिया की ट्रीटी होती किसी और पर्टिकुलर कंट्री के साथ, या कुछ ऐसा एग्रीमेंट होता है जो कि नाइनटीन फोर्टी सेवन के पहले के कॉन्स्टिट्यूशन में था, तो ऐसे केसेस में स्टेट वर्सेस स्टेट या सेंटर वर्सेस स्टेट, इस केस में वो ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन इनके पास बिल्कुल नहीं होगा, उसको सीधा सीधा खारिज कर देगी कि भाई साहब ये पुराना केस था, अब हम इंडिपेंडेंट हो चुके हैं और हम हम नई चीजें सुनेंगे, तो उस पर पर्दा डाल दिया जाता है। Dispute arising due to treaties और government agreements etcetera which specify specifically provides jurisdiction, ऐसा कोई पर्टिकुलर ज्यूरिसडिक्शन आ जाता है, मान लीजिए डिस्ट्रिक्ट और डिस्ट्रिक्ट के बीच में आता है, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट और डिस्ट्रिक्ट के बीच में अगर कुछ होता है तो वो हाई कोर्ट में सुना जाएगा, ठीक है। तो dispute arising due to treaties government etcetera agreement etcetera which specifically provides jurisdiction की भाई साहब ये जो पर्टिकुलर एरिया है ये इस ज्यूरिसडिक्शन में आएगा, तो ऐसे केस भी बिल्कुल नहीं सुनेगा। Inter state water dispute, article number two sixty two के तहत इंटरस्टेट वाटर डिस्प्यूट भी supreme court नहीं सुनेगा। हालांकि एक्सेप्शन ये है, कावेरी जो आपका वाटर डिस्प्यूट है वो supreme court देख रहा है, कैसे देख रहा है, वो स्पेशल लीव पिटिशन के थ्रू देख रहा है, देखेंगे समझेंगे वो क्या है। Matter referred to finance commission, ऐसा कोई मैटर जो कि फाइनेंस कमीशन को दिया जाता है तो वो भी नहीं सुन सकता, आर्टिकल नंबर दो सौ अस्सी ये कहता है। Commercial dispute between centre and state, article two ninety ये कहता है कि अगर कोई कमर्शियल डिस्प्यूट है किसके बीच में, सेंटर और स्टेट के बीच में, तो उस केस में भी इनके पास, देखो ऐसा नहीं है कि इनके पास केस नहीं लेके जा सकता, बट इनके पास यहाँ पे ओरिजिनल एंड एक्सक्लूसिव जुरिस्डिक्शन जो है वो नहीं है, ठीक है। उनके डिस्क्रिप्शन पे डिपेंड करता है कि क्या वो इस केस को एक्सेप्ट करेंगे या एंटरटेन करेंगे या साफ मना भी कर सकते हैं सीधे सीधे। आमतौर पे क्या करते हैं, सीधा मना ही कर देते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं रिट ज्यूरिसडिक्शन। रिट ज्यूरिसडिक्शन क्या होती है? बेसिकली फंडामेंटल राइट्स को एनफोर्स करने के लिए, ठीक है, उसको लागू करने के लिए क्या हो सकती है, supreme court के पास एक पावर होती है जिसको बोलते हैं रिट जुरिस्डिक्शन, वो इस रिट्स को इश्यू कर सकती है। जब हमने फंडामेंटल राइट्स वाला चैप्टर देखा था तो हमने कुछ टाइप के रिट्स देखे थे, जैसे कि कौन सा mandamus, prohibition, quo warranto, certiorari, habeas corpus, जैसे क्या देखे थे हमने, रिट्स देखे थे, जो कि आपको कहाँ मिलते हैं, article number thirty two sub clause two में देखने को मिलते हैं। तो ये पर्टिकुलर जो चीजें हैं, ये रिट्स जो हैं वो supreme court इशू कर सकता है। कब करेगा, जब आपके क्या हो फंडामेंटल राइट्स का वायोलेशन हो रहा हो या उनका हनन हो रहा हो, ठीक है। तो power vested in Supreme Court to issue habeas corpus, mandamus, prohibition, quo warranto, certiorari, ठीक है, article number thirty two sub clause two के तहत। Supreme Court has original jurisdiction in this regard, ठीक है, it has original jurisdiction but not exclusive, but not exclusive, ठीक है। तो फंडामेंटल राइट्स के मामले में प्रायोरिटी बेसिस जो है वो नहीं दी जाएगी, बट हाँ आप सीधे कहां अपील कर सकते हो, supreme court में अपील कर सकते हो। Parliament can confer this power by law to increase super Supreme Court's writ jurisdiction. Article number thirty nine ये बोलता है कि पार्लियामेंट अगर चाहे तो इनकी जो रिट जुरिस्डिक्शन की पावर है, ठीक है, उसको इंक्रीज कर सकती है। कैसे, लॉ बना के, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल जब हम हाई कोर्ट पढ़ेंगे तो हाई कोर्ट के पास भी क्या है, ये रिट जुरिस्डिक्शन की पावर है, तो रिट जुरिस्डिक्शन की पावर इंक्रीज कर दी जाती है हाई कोर्ट के पास भी, भी क्या देखे उनको ये पावर देखे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं अपीलेट जुरिस्डिक्शन के बारे में। तो replace the British Privy Council, जैसा कि मैंने आपको पहले बोला था कि अगर इनकेस आपको फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया के अगेंस्ट में आपको क्या करना है कि कोई भी डिसीजन लेना है या आपको उनके अपील के अगेंस्ट में जाना है, तो आपको कहां अपील करनी पड़ेगी, तो ब्रिटिश प्रीवी काउंसिल में। तो जैसे कि हमने जब एस्टैब्लिशमेंट के बारे में बात करी थी आर्टिकल एक सौ चौबीस में कि ये किसको अपनी हमारी जो supreme court है वो किसको रिप्लेस कर देता है, तो ब्रिटिश प्रीवी काउंसिल को रिप्लेस कर देता है to become the highest court of appeal. That means अगर किसी पर्टिकुलर डिसीजन के अगेंस्ट सबॉर्डिनेट कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो, अगर आपको अपील करनी है, उसके डिसीजन के अगेंस्ट जाना है और आप चाहते हैं कि दोबारा सुनवाई हो, तो हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील क्या हो सकता है, तो supreme court हो सकता है, ठीक है। चलिए here's appeal against the judgment of lower courts, ठीक है। आर्टिकल नंबर एक सौ बत्तीस क्या बोलता है, कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स के बारे में, कि कैसे ऐसे कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स है जिनके अगेंस्ट में या जिनके लिए supreme court में क्या कर दी जा सकती है, एक अपील पेश करी जा सकती है। तो appeal can be made if high court certifies case involving substantial question of law requiring interpretation of constitution. अब देखिए सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ क्या होता है। मान लीजिए एक स्टेट है एक्स और एक है वाई, इन लोगों ने एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे दो डिफरेंट लॉ बना दिए, ठीक है, इन्होंने क्या कर दिया, डिफरेंट लॉ बना दिए। तो अब भाई मैटर तो एक ही है ना, तो डिफरेंट लॉ की बात क्या होगी? या फिर मान लीजिए कोई ऐसा पर्टिकुलर चीज आती है कि जिस पे गलत इंटरप्रिटेशन हो रहा है या जिसका बेसिकली मतलब गलत निकाला जा रहा है, तो ऐसे क्वेश्चन को बोला जाता है सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ, कि भाई साहब अल्टीमेटली इस लॉ का जो इंपॉर्टेंस है, यूटिलिटी है, वो क्या है, क्यों हम बेसिकली इस चीज को फॉलो कर रहे हैं, या फिर आप इस पर अपनी टिप्पणी दीजिए कि ये सही है या गलत है। तो appeal can be made if high court certifies. क्या होना चाहिए, हाई कोर्ट से आपको क्या लेनी पड़ेगी, परमिशन लेनी पड़ेगी, सर्टिफिकेशन लेना पड़ेगा, ठीक है, that the case is involving substantial question of law requiring the interpretation of constitution। ठीक है, क्या हो रहा है कि भाई साहब इस सब्सटैंशियल क्वेश्चन लॉ को सॉल्व करने में बेसिकली क्या है, इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जरूरी है। हालांकि सबॉर्डिनेट कोर्ट भी क्या कर सकता है, इंटरप्रेट कर सकता है, हाई कोर्ट भी कर सकता है, बट अल्टीमेट जो उसका इंटरप्रिटेशन होगा वो किसके हाथ में होगा, वो supreme court के हाथ में होगा। चलिए ग्राउंड्स ऑफ अपील देख लीजिए। सब क्वेश्चन रॉन्गली डिसाइडेड, कोई एक पर्टिकुलर है, मान लीजिए एक लॉ है, चलो ठीक है ऐसे भी समझ लो इस चीज को, एक लॉ है एक्स और एक लॉ है वाई, या फिर सेम है, सेम मैटर है एक्स, ठीक है, इस पे जो है बॉम्बे हाई कोर्ट एक डिसीजन देता है ए। इसका मतलब यह होगा कि मान लीजिए ये जो मद्रास हाई कोर्ट है इसको भी क्या डिसीजन देना पड़ेगा, A, but Madras high court क्या कर देता है, इस पर डिसीजन ए ना देके बी दे देता है। तो ऐसा जो है डिसीजन है, जो ऐसा भी जो डिसीजन आ जाता है जो रॉन्गली डिसाइड करा गया है, वो भी क्या इसमें आ जाता है, इसके अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन में आ जाता है। कि वो बंदा ये बोल सकता है कि भाई साहब बॉम्बे हाई कोर्ट ने तो इसका डिसीजन ये दिया था, ठीक है, बॉम्बे हाई कोर्ट ने क्या करा था, डिसीजन ए दिया था, तो मद्रास हाई कोर्ट इसका ए क्यों नहीं दे रहा, क्योंकि judiciary तो इंटीग्रेटेड है, इंडिपेंडेंट है, ठीक है, इसमें कोई पावर ऑफ डिवीजन तो है नहीं, राइट। जो एक हाई कोर्ट डिसीजन दे रहा है तो वैसा ही high court on the basis of same case है, सेम चीज है, सब कुछ है, कुछ भी डिफरेंट नहीं है, तो दूसरा हाई कोर्ट अलग डिसीजन क्यों दे सकता है। तो ऐसे क्वेश्चन भी किस में आ जाते हैं, सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ में आ जाते हैं, जिन पे interpretation of constitution is necessary. तो not satisfied with the judgment of high court, अगर हाई कोर्ट आप, आपको अलाउ करता है तो आप अगर जजमेंट के खिलाफ हैं, उनसे सेटिस्फाइड नहीं है, तो भी आप supreme court में अपील कर सकते हैं। Permission of high court is mandatory before appealing in supreme court, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स में permission of high court is mandatory, बिना हाई कोर्ट की परमिशन के आप supreme court में क्या कर सकते हो, अपील नहीं कर सकते, क्योंकि ये ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन supreme court का बिल्कुल नहीं है, ठीक है। चलो आर्टिकल नंबर एक सौ तैंतीस क्या बोलता है, सिविल मैटर्स। अभी हमने जब शुरुआत में जब इसके पढ़ रहे थे, जब हमने क्रिमिनल और सिविल केसेस देखे थे, तो ये वही सिविल नेचर में। If the court certifies, कौन सा कोर्ट, हाई कोर्ट सर्टिफाइज, मतलब अगेन क्या हो रही है यहाँ पे, परमिशन दे रही है, ठीक है, परमिशन मिल रही है। Case involves a substantial question of law of general importance या question needs to be decided by the Supreme Court. मतलब भाई साहब जो आप केस लेकर आए हो हाई कोर्ट में कल ना वो हमारी लैंड नहीं है, हम में इतनी कुव्वत ही नहीं है कि हम उसका क्या कर सकते हैं, जवाब दे सकते हैं, तो इसलिए अच्छा क्या है आप supreme court ले जाओ, क्योंकि अल्टीमेटली होना तो वही है, हम कुछ जजमेंट दे देंगे। भाई साहब जैसे हमारे एक बहुत बड़े एक्टर को भी जेल हुई थी, ठीक है, बट अल्टीमेटली वो supreme court गए, राइट। तो यही क्वेश्चन जो है, जो अगर मान लीजिए हाई कोर्ट ये बोलता है कि एक पर्टिकुलर क्वेश्चन है जिसपे वो डिसाइड नहीं कर सकती, तो वो आपको सर्टिफिकेशन दे देगी, परमिशन दे देगी कि आप इस चीज़ को कहाँ लेके जा सकते हो, सीधा supreme court ले जा सकते हो। या फिर बाकी अगर कोई ऐसा question of substantial question of law आ जाता है जो कि जनरल इंपॉर्टेंस का होता है, अगेन उस चीज़ पे क्या कर सकते हैं, सीधा उसको supreme court लेके जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ट्रिपल तलाक, तो ट्रिपल तलाक कहाँ जा सकता था, supreme court में सीधे जा सकता था। चलिए अगला देखते हैं क्रिमिनल मैटर्स के टाइम पे क्या हो सकता है कि भाई क्रिमिनल, हमने अभी सिविल देख लिया, अब सॉरी कॉन्स्टिट्यूशन देख लिया, अब हम देखते हैं क्रिमिनल मैटर्स में। क्रिमिनल मैटर्स में कैसे कैसे supreme court में क्या हो सकती है, अपील हो सकती है। Appeal can be made if the high court does the following things, ठीक है। सबसे पहला ऑन अपील, ठीक है, reversed the order of accused and sentence him to death. मान लीजिए कि सबॉर्डिनेट कोर्ट ने क्या कर दिया, एक किसी अक्यूज्ड को गिल्टी कर दिया और उसको सात साल की इंप्रिजनमेंट दे दी, ठीक है, सात साल की इंप्रिजनमेंट दे दी। अब क्या हुआ कि जो विक्टिम था वो इस बेसिकली डिसीजन से खुश नहीं था, उसने क्या करा कि भाई हाई कोर्ट में अपील करी और हाई कोर्ट ने इस डिसीजन को पलट दिया, रिवर्स कर दिया और उसको क्या दे दिया, डेथ पनिशमेंट दे दिया या कैपिटल पनिशमेंट दे दिया। तो ऐसे केस में जो पर्टिकुलर अक्यूज्ड है उसके पास राइट है, ठीक है, ये उसका क्या है, राइट है। कैसा राइट है, ये लीगल राइट है, ठीक है, कि वो कहां जा सकता है, सीधा सीधा आपके supreme court में अपील कर सकता है हाई कोर्ट के डिसीजन के against. Secondly, taken a case from subordinate court, convicted accused and sentence him of death, ठीक है। मान लीजिए कोई एक पर्टिकुलर केस पेंडिंग पड़ा रहता है सबॉर्डिनेट कोर्ट में, हाई कोर्ट उसको बुला लेता है अपने पास सॉल्व करने के लिए और जो अक्यूज रहता है उसको डेथ सेंटेंस दे देता है। तो इस केस में भी क्या है, उस पर्सन का लीगल राइट बनता है कि वो कहां जा सकता है, आपके सीधा supreme court में जा सकता है। या फिर high court certifies a case fit for appeal in Supreme Court, ऐसा कोई पर्टिकुलर केस किसका, क्रिमिनल नेचर का, जिसमें हाई कोर्ट ये सब समझ सकता है कि भाई साहब अब ये जो है ये किसके फिट है, आपके supreme court के लिए ही फिट है। चलिए, the first two matters of death sentences, it's a right of the accused or guilty. Also in addition to above condition, मतलब इन दोनों कंडीशन के ए और बी कंडीशन के एडिशन में if high court orders ten years of imprisonment, मतलब सात साल से आगे दस साल का अगर इंप्रिजनमेंट दे देती है हाई कोर्ट, उस केस में भी क्या हो सकता है, अपील करी जा सकती है supreme court में, ठीक है। चलिए आर्टिकल नंबर एक सौ छत्तीस क्या बोलता है, appeal by special leave ठीक है, appeal by special leave petition, इसको बोलते हैं एस पी एल बोला जाता है, स्पेशल लीव पिटिशन बोला जाता है। तो Supreme Court is authorised to grant in its discretion special leave to appeal from any judgment. कोई भी जजमेंट आता है तो आप क्या कर सकते हो, एस पी एल के लिए अप्लाई कर सकते हो, और अगर supreme court उसको फिट समझता है तो उस अपील को एक्सेप्ट कर लेगा, और कोई भी जजमेंट के खिलाफ भले वो सबॉर्डिनेट हो, हाई हो, कुछ भी हो, इवन वो supreme court का ही क्यों ना जजमेंट हो, उसको वो कंसिडर कर सकता है। बट अगेन ये कैसा है, डिस्क्रिशनरी पावर है, अगर supreme court चाहेगा तो। चलिए, एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन मतलब यहां पे क्या बोल बात हो रही है, एडवाइस की। किसकी बात हो रही है यहां पे, एडवाइस की। तो it authorises president to seek advice और ओपिनियन फ्रॉम supreme court. कौन मांगेगा, प्रेसिडेंट साहब मांगेंगे in following condition. Article number one forty three one क्या कहता है, question of law of public importance. कोई ऐसा पर्टिकुलर क्वेश्चन ऑफ लॉ आ जाता है जो कि पब्लिक को जानना बहुत जरूरी है। हमारे जो एक्स प्रेसिडेंट साहब थे डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम, इन्होंने इस एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन का बहुत जबरदस्त तरीके से फायदा उठाया या कह लीजिए यूज करा है। ठीक है, आर्टिकल नंबर एक सौ तैंतालीस टू क्या कहता है, dispute arising out of pre constitutional treaty. ठीक है, प्री कॉन्स्टिट्यूशनल समझ गए, बिफोर नाइनटीन फोर्टी सेवन। ठीक है, मान लीजिए ऐसे ये जो बेसिकली पावर्स है जिनके बेसिस पे क्या होगा, प्रेसिडेंट साहब जो है वो क्या कर सकते हैं, एडवाइस ले सकते हैं या ओपिनियन मांग सकते हैं किसका, judiciary का। अब जो पहला सिनेरियो है या आपके लिए जो पहला क्लॉज है, ठीक है, आर्टिकल एक सौ तैंतालीस वन, इसमें judiciary is not bound to give opinion. अगर judiciary चाहे तो अपना कोई भी ओपिनियन नहीं दे सकती। ठीक है, दूसरा केस जो आता है या सब क्लॉज टू जो आता है कि भाई कोई भी ऐसा डिस्प्यूट जो कि प्री कॉन्स्टिट्यूशन लॉज की वजह से हो रहा है, इस केस में ओपिनियन देना मैंडेटरी है, इसमें बेसिकली supreme court नहीं बच सकता। तो again in the first case supreme court is not bound to give opinion, in the second case Supreme Court is bound to give opinion. The opinion expressed, ठीक है, by the Supreme Court is only advisory. क्या है ये, सिर्फ एडवाइस है, कोई भी जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट या उसका डिक्री या ऑर्डर या जजमेंट बिल्कुल भी नहीं है। वो सीधा सीधा क्या है, उसकी नजरों में क्या लगता है judiciary की, वो है ये, it's an of advisory nature. Advisory nature है तो अगेन इस चीज पे क्या हो सकता है, जुडिशियल रिव्यू या इसको कोर्ट में लेके नहीं जा सकता। नेक्स्ट आता है बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, court of record. Court of record कहां था, आर्टिकल नंबर एक सौ उनतीस में आता है। ये बोलते हैं कि Supreme Court to be a court of record, that means उसकी जितनी भी प्रोसीडिंग्स होती हैं, जितने भी उसके जजमेंट्स होते हैं, जिसमें भी उसमें एविडेंस आए जाते हैं, ठीक है, इन सब चीजों को यूज करा जा सकता है एज अ रेफरेंस, और ये सब अपने आप में कैसी होती हैं, is of evidentiary value. मान लीजिए अगेन जैसा हमने बात करी थी कि भाई एक हाई कोर्ट था एक्स और एक हाई कोर्ट था वाई, ठीक है, इसने ए डिसीजन दे दिया, बाद में कुछ सालों बाद सेम केस ठीक है, इसने डिसीजन बी दे दिया। तो अब यहां पे वकील क्या कर सकता है, बोल सकता है कि भाई साहब दो साल या पांच साल पहले सेम केस या सिमिलर केस कहां गया था, एक्स हाई कोर्ट में गया था, जिसमें क्या हुआ था, ए डिसीजन दिया गया था और उसके रेफरेंस से हम ये बोल रहे हैं कि आप भी ये सेम डिसीजन दीजिए। ठीक है, तो इसको बोलते हैं क्या, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड। तो judgment, proceeding etcetera of Supreme Court are of evidentiary value and can be used, ठीक है, and can be used as reference and can not be questioned, and can not be questioned. दूसरी पावर कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड में आती है to punish for its contempt, मतलब अगर आप क्या करते हो, मानहानि करते हो, आप कोर्ट की बात नहीं मानते हो, उस केस में भी क्या कर सकती है supreme court, पनिश कर सकती है। अगेन पनिश की बात आ जाएगी तो कितने नेचर हो जाएंगे, दो टाइप के हो जाएंगे, एक सिविल और एक क्रिमिनल। ठीक है, तो सिविल नेचर का कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट क्या होता है, wilful disobey of judgment, order, writ etcetera. आप क्या कर रहे हो, विलफुली क्या कर रहे हो, डिसओबे कर रहे हो, किसको, supreme court या कोर्ट के किसको, जजमेंट को, ऑर्डर को या रिट को, तो उस केस में आप पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगाया जा सकता है। Wilful breach of undertaking given to court, आप मान लीजिए कोई एक अंडरटेकिंग देते हो, आप एक ओथ लेते हो, प्रॉमिस देते हो कि मैं ये चीज दोबारा नहीं करूंगा, फिर भी आप उस अंडरटेकिंग को ब्रीच कर देते हो, उस अंडरटेकिंग को तोड़ देते हो, उस केस में भी क्या होगा, it's a civil nature of your contempt of court. Criminal nature क्या होता है कि स्कैंडलाइज और lower the authority of court, आप क्या कर रहे हो, कोर्ट की अथॉरिटी जो है उसके साथ खिलवाड़ कर रहे हो, तो वो क्या हो जाएगा, क्रिमिनल नेचर का हो जाएगा। प्रेजुडाइज और interfere with the due course of judicial proceeding, मतलब आप इसको प्री जजमेंट बना रहे हो या इंटरफेयर कर रहे हो किसमें, जुडिशियल प्रोसीडिंग में, तो वो कैसा हो जाएगा, क्रिमिनल नेचर का हो जाएगा। प्रेजुडाइज और obstruct the administration of justice in any other manner, again administration में भी क्या होता है, जस्टिस के एडमिनिस्ट्रेशन में उसको इंप्लाई करने में भी अगर आप क्या करते हो, कोई भी टाइप का ऑब्जेक्शन लेते हो, मान लीजिए कोई एक डिसीजन लिया जाता है और उसको जो सरकार है इंप्लाई करती है और अगर उसमें आप बाधा डालते हो तो वो भी कैसा हो जाएगा, क्रिमिनल नेचर का हो जाएगा। ठीक है, in matter of publication और doing act in regard of of the above criminal contempt of court, मतलब ऊपर वाली चीजों में भी अगर आप कुछ एक लेख छाप देते हो या कुछ कर देते हो, बेसिकली आपको कोर्ट की जो अथॉरिटी है ना उसको अंडरमाइन नहीं करना है, आपको उसको सर्वोपरि रखना है, आपको उसको माननीय रखना है। ये वाली कहानी हो जाती है किसमें, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड में। पावर ऑफ जुडिशियल रिव्यू, भाई साहब ये एक ऐसी चीज है जो कि बहुत ही हॉट टॉपिक रहा है पूरे के पूरे indian judiciary की हिस्ट्री में और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जुडिशियल रिव्यू किसी एक पर्टिकुलर आर्टिकल से नहीं आती, आर्टिकल थर्टीन के थ्रू जुडिशियल रिव्यू की पावर आती है, थर्टी टू के थ्रू आती है, वन थर्टी टू और वन थर्टी थ्री के थ्रू भी आती है। ठीक है, साथ साथ ऐसे कुछ कन्वेंशन, ऐसे कुछ चीजें जो कि ऑलरेडी ट्रेडिशन में आ चुकी हैं, उनके थ्रू भी जुडिशियल रिव्यू आता है। अब समझो जुडिशियल रिव्यू बेसिकली है क्या, to power to examine the constitutionality of legislative enactments and executive order of both centre and state. मतलब अगर मान लीजिए कोई भी इनैक्टमेंट, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर आता है किसका, लेजिस्लेचर का या एग्जीक्यूटिव का क्या आ रहा है, कोई भी मान लीजिए ऑर्डर आ रहा है या मान लीजिए कोई एक लॉ निकाल रहे हैं, तो ये लॉ या ये ऑर्डर क्या ये कॉन्स्टिट्यूशन से मेल खा रहा है, क्या ये कॉन्स्टिट्यूशन के साथ चल रहा है, क्या इसका कॉन्स्टिट्यूशन से वास्ता है, ये चीज डिसाइड कौन कर सकता है? तो हमारा सिर्फ और सिर्फ supreme court. कौन कर सकता है? Supreme court. मान लीजिए ऐसा कुछ लॉ आ जाता है कि उसमें बोलते हैं, पार्लियामेंट एक लॉ निकालता है कि भाई साहब आज के बाद जो है ना लोग सिर्फ सीधे हाथ की तरफ करवट लेके सोएंगे, तो ये सीधे सीधे क्या फंडामेंटल राइट्स का हनन है, तो ये कॉन्स्टिट्यूशनली सही नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में किसी एक पर्टिकुलर एस्पेक्ट को वायलेट कर रहा है। उस केस में इस पर जुडिशियल रिव्यू होगा और if found violating the constitution can be declared illegal, unconstitutional and invalid. मतलब सीधा सीधा क्या होगा, जितनी आपने मेहनत करी है, जितना डिस्कशन करा है, वो सब supreme court क्या कर सकता है, खारिज कर सकता है और चीज को हटा सकता है। This power is vested through article thirteen, thirty two, one thirty two and one thirty three of Indian Constitution. चलिए फेजेस ऑफ judiciary की बात करते हैं तो पचास से लेकर छियासठ के बारे में जुडिशियल रिव्यू काफी पोलाइट एटीट्यूड हुआ करता था, जो गवर्नमेंट बोल रही है उससे मान लिया करती थी। यही चीज थोड़ा बहुत चेंज होता है सिक्सटी सेवेंटी में। फाइनली सेवेंटी से लेकर सेवेंटी सिक्स का जो टाइम था ये बहुत ही जबरदस्त टाइम था। यहाँ हमको लड़ाई देखने को मिल जाती पार्लियामेंट और judiciary के बीच में कि भाई साहब सबसे सुप्रीम कौन, तू या मैं, ठीक है। अल्टीमेटली supreme court निकल आता है, supreme court बोलता है कि भाई साहब ना आप सुप्रीम हो ना मैं सुप्रीम हूं, सुप्रीम क्या है, भारत का संविधान है, ठीक है। यहीं पे बेसिक स्ट्रक्चर आ जाता है केशवानंद भारती केस में, और उसके बाद आज की डेट में जुडिशियल एक्टिविज्म में इस चीज को कन्वर्ट कर दिया जाता है। चलिए रिवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन, रिवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन क्या है, आर्टिकल नंबर एक सौ सैंतीस पावर देता है किसको, to review its own judgment. मान लीजिए supreme court ने एक्स वर्सेस you, ठीक है, एक्स वर्सेस you का केस लिया, ठीक है, उसमें क्या कर दिया, एक पर्टिकुलर डिसीजन दे दिया। क्या डिसीजन दे दिया कि भाई साहब you is wrong, सीधी सी कहानी, X is always right and U is wrong, ठीक है। मान लीजिए कुछ सालों बाद, ठीक है, एक और केस आता है नेक्स्ट वर्सेस you, ठीक है। अब इस केस में क्या बोलते हैं, supreme court बोलता है कि नहीं भाई साहब डिसीजन क्या है, नेक्स्ट जो है वो गलत है, ठीक है। अब इस बेसिस पे वो क्या कर सकती है, अपना जो ये पुराना डिसीजन था इसको रिव्यू करके चेंज भी कर सकती है। क्या कर सकती है, इसको रिव्यू कर सकती है। हो सकता हो कि भाई उस टाइम पे सिचुएशन ऐसी हो और हमने एक पर्टिकुलर एस्पेक्ट को क्या कर दिया हो, नेग्लेक्ट कर दिया हो। अल्टीमेटली कुछ ना कुछ नई चीज सामने आनी चाहिए, तभी वो रिव्यू ज्यादातर किया जाता है, ठीक है। चलिए तो देखते हैं, तो power to review and change judgment given before by judiciary, ठीक है। Example in Kesavananda Bharati case nineteen seventy three, review previous judgment of Golaknath case that was given in nineteen sixty seven. तो ये पावर है कि अपना ही रिव्यू क्या कर सकती है, उसको पलट सकती है और वो सेम तरीके से वैलिड भी रहेगा। तो हम हमेशा supreme court से उम्मीद लगा सकते हैं कि नेक्स्ट और एक्स की बात जो है वो नहीं मानी जाए, हमारी ही बात क्या हो मानी जाए, सर्वोपरि रखी जाए। चलिए other powers and writ jurisdiction और अदर जुरिस्डिक्शन की बात करते हैं। आर्टिकल नंबर एक सौ पैंतीस क्या बोलता है, all powers of federal court, जो हमारा पहले फेडरल कोर्ट हुआ करता था जो कि ब्रिटिश ने बनाया था, are to be transferred to Supreme Court. Article number एक सौ सैंतीस क्या बोलता है, review petition submitted within thirty days. मान लीजिए आप क्या कर सकते हैं, एक पर्टिकुलर डिसीजन आता है supreme court का डिसीजन, उसके भी अगेंस्ट अगर आपको क्या करनी है, अपील करनी है, तो आपको रिव्यू पिटीशन डालनी पड़ेगी। कब डालनी पड़ेगी, within thirty days. Within thirty days आपको क्या करना पड़ेगा, रिव्यू पिटीशन डालनी पड़ेगी। ये आर्टिकल एक सौ सैंतीस कह सकता है। अगर मान लीजिए आपकी ये रिव्यू पिटीशन खारिज कर दी जाती है, तो इस रिव्यू पिटीशन के अगेंस्ट भी आप क्या डाल सकते हो, क्यूरेटिव पिटीशन, ठीक है। Can be submitted when Supreme Court denies review petition. तो अगेन क्या होगा, बेसिकली समझो इसमें होगा क्या, मान लो supreme court में तीन जज थे, उन्होंने एक डिसीजन दे दिया, आपने रिव्यू पिटीशन सबमिट करी, उसने एक्सेप्ट कर लिया, आपने नए एविडेंस लेकर आए, तो अब ये तीन जज नहीं बैठेंगे, अब ये पांच जज बैठेंगे, ठीक है। मान लीजिए इस पांच जज के अगेंस्ट आपने रिव्यू दे दिया, ठीक है, रिव्यू को खारिज कर दिया, तो रिव्यू पिटीशन के अगेंस्ट क्यूरेटिव पिटीशन दे दी कि नहीं भाई साहब अब तो हमारी बात सुनो, अब नया एविडेंस आया है, तो अब ये पांच भी नहीं बैठेंगे, अब ये सात बैठेंगे, ठीक है। तो हमेशा एक पर्टिकुलर डिसीजन के अगेंस्ट कोई भी रिव्यू पिटीशन एक्सेप्ट करी जाती है या क्यूरेटिव पिटीशन एक्सेप्ट करी जाती है, तो जो नंबर ऑफ बेंच रहती है, जो नंबर ऑफ जजेस रहेंगे वो इंक्रीज हो जाएंगे। चलिए आर्टिकल नंबर एक सौ उनतीस ए क्या बोलता है, can call over cases from high court of substantial question of law. This was added by the forty second constitutional amendment and amended by the forty fourth constitutional amendment. Can take suo motu. Suo motu समझो क्या होता है, सुओ मोटो मतलब अपने आप से क्या कर लेना, छानबीन कर लेना without any kind of petition या पी I L आपके पास आई, आपको पता चला न्यूज चैनल से पता चला कि भाई साहब इंडिया के ऐसे पार्ट में ये चीज हो रही है, तो आप अपने आप से विदाउट एनी फॉर्मल प्रोसीडिंग आप उस पर्टिकुलर केस को ले सकते हो, ठीक है। ये होता है सुओ मोटो, ठीक है। तो can take suo motu और via attorney general, attorney general को भी डायरेक्ट कर सकते हैं कि बस आप प्लीज जाइए और उनका केस लड़िए या उनका देखिए क्या हो रहा है। Transfer of जजेस from high court to high court, ये भी किसके पावर हो जाएगी, आर्टिकल नंबर एक सौ उनतालीस ए के अंदर पावर आ जाती किसकी, आपके supreme court की। Article number one forty four, law made by Supreme Court is binding on all lower courts. सीधी सी कहानी है, supreme court कोई लॉ बनाती है तो हाई कोर्ट को मानना पड़ेगा, सबॉर्डिनेट कोर्ट को भी मानना पड़ेगा। हाई कोर्ट अगर कोई लॉ बनाता है तो वो सबॉर्डिनेट कोर्ट को मानना पड़ेगा। Article number one forty two, power to do full justice, पूरी तरीके से जस्टिस करने का उनके पास पावर होता है। All authorities to act in aid of Supreme Court, जितनी भी अथॉरिटीज हैं वो सब हमेशा किसकी तरफ काम करेगी, supreme court को एड करने के लिए, उनका काम कम करने के लिए या उनको एड करने के लिए ही काम करेगी। Article number one forty four, power of judicial superintendency, मतलब जुडिशियल सुपरिटेंडेंसी मतलब किसी अगर पर्टिकुलर लोअर कोर्ट का डिसीजन पलटना है तो वो पलट सकते हैं। जुडिशियल सुपरिटेंडेंसी आती है कहां से, आर्टिकल नंबर एक सौ चौवालीस से। आर्टिकल नंबर एक सौ पैंतालीस क्या बोलता है, रूल्स टू मेक रेगुलेशंस, जो रूल्स लॉज और रेगुलेशंस जो रहेंगे इनकी judiciary के वो ये खुद ही बनाएंगे, ठीक है। Themselves on fulfilling president's recommendation या परमिशन लगेगी, ठीक है। Should not be against the law of parliament, ये दो कंडीशंस है, उसके अलावा वो खुद कर सकते हैं। Article one forty five sub clause three क्या बोलता है, मिनिमम फाइव जजेस इन अ कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच। मान लीजिए अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बैठती है कॉन्स्टिट्यूशन के लॉ पे, या मान लीजिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को वैलिडिटी देने के लिए उस पर जुडिशियल रिव्यू करने के लिए, तो कम से कम पांच जजेस की बेंच बैठेगी, ठीक है। Decision shall be through majority and open court proceeding होगी, that means close court proceeding नहीं हो सकती। चलिए, increment in powers of Supreme Court, Supreme Court की पावर्स में बढ़ोतरी कैसे कर जा सकती है। आर्टिकल नंबर एक सौ अड़तीस क्या बोलता है, in the matters of union list Supreme Court jurisdiction can be increased by law. मान लीजिए अभी supreme court का जुरिस्डिक्शन कितना है, इंडिया है, मान लीजिए कि कोई नई टेरिटरी ले आते हैं तो अगेन बाय लॉ, ठीक है, सुप्रीम पार्लियामेंट क्या कर सकती है, कौन करेगी, पार्लियामेंट करेगी, क्योंकि लॉ कौन बना रहा है, सिर्फ पार्लियामेंट ही बना रही है। तो in matter of union list Supreme Court jurisdiction can be increased by law, ठीक है। पार्लियामेंट में by law increase the writ jurisdiction of Supreme Court. Article number one thirty nine क्या कहता है कि पार्लियामेंट में by law can increase the writ jurisdiction. Article number one forty क्या बोलता है, Parliament by law can grant ancillary powers, मतलब सब्सिडरी पावर्स या और कुछ अदर पावर्स जो अगर इसको छोटी मोटी पावर्स कंफर करनी है तो वो भी पार्लियामेंट कर सकता है by law. Parliament by law can increase the appellate jurisdiction in criminal matters. जैसे कि अभी हमने देखा था कि पहले की पहले जब हमने क्रिमिनल मैटर्स में अपील की बात करी थी तो हमने सिर्फ कैपिटल पनिशमेंट की बात करी थी।
बाद में जब हमने स्लाइड चेंज करी तो हमने ये भी देखा था कि इन केस अगर टेन इयर्स या टेन इयर्स से ऊपर का इंप्रिजनमेंट देता है हाई कोर्ट, उस केस में भी वो लाइट बन सकता है। तो ऐसी अगर जो इनकी अपीलेट जुरिस्डिक्शन बढ़ानी है तो पार्लियामेंट कर सकता है बाय लॉ। चलिए, इंडिपेंडेंस ऑफ supreme court सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इंडिपेंडेंट मोड ऑफ अपॉइंटमेंट है। ये किसी भी पर्टिकुलर ऑर्गन से, किसी भी पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी से बिल्कुल इन्फ्लुएंस नहीं है। ये अपने आप में ही क्या है, इंडिपेंडेंट मोड ऑफ अपॉइंटमेंट है। इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि इंडिपेंडेंस ऑफ supreme court बची हुई है। सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर है कि मतलब मान लीजिए एक पर्टिकुलर अगर मान लीजिए जज बना दिया जाता है तो जब तक टेन्योर कंप्लीट नहीं होता वो जज ही रहता है। क्यों रहता है? क्योंकि उसकी रिमूवल की प्रोसीजर बहुत डिफिकल्ट रहती है। फिक्स्ड सर्विस कंडीशन होती है, कोई भी इंक्रीमेंट डिक्रीज नहीं होता। Expenditure charge on consolidated fund of India है कि भाई साहब आप ये subject, this is not subjected to vote in parliament. ठीक है, हमने बात करी थी जब हमने बात कर रहे थे इसके कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के बारे में, इन सब चीजों के बारे में, तो हमने उस टाइम पे पढ़ा था कि जब चार्ज एक्सपेंडिचर जो होते हैं वो सब्जेक्टेड टू वोट नहीं होते। कंडक्ट ऑफ जजेस can not be जज, जो भी कंडक्ट ऑफ जज रहेगा, जो भी उनका बिहेवियर रहेगा, जो भी उनका डिसीजन रहेगा, उसको जजमेंट नहीं कर सकते। Ban on practice after retirement, एक बार आप अगर एज ए जज रिटायर हो जाते हो supreme court से तो आप लॉ प्रैक्टिस बिल्कुल नहीं कर सकते। Power to punish for its contempt, अगर आप इसकी मानहानि करते हो, आप इसकी बात नहीं मानते हो, उसके लिए पनिशमेंट भी दे सकती है। फ्रीडम टू अपॉइंट स्टाफ, किसी की भी जरूरत नहीं है स्टाफ को अपॉइंट करने के लिए, सीधा judiciary अपने आप से कर सकती है। Jurisdiction can not be reduce, बढ़ाया जा सकता है, कम नहीं करा जा सकता। सेपरेट फ्रॉम एग्जीक्यूटिव, पूरा का पूरा जो था सेपरेट फ्रॉम एग्जीक्यूटिव। तो हमने यहाँ पे supreme court पूरा खत्म कर लिया है, इसका प्रॉपर डिटेल देख ली है। अब इन केस अगर आपको इस वीडियो को दोबारा देखना है तो that means आपको यूट्यूब पे जाना है। एक तो तरीका वो है, यूट्यूब पे जाओ, सर्च में जो फिल्टर है उस पर प्लेलिस्ट लगा लो, सीधी सी कहानी है, magnet brains की आप प्लेलिस्ट डालोगे आ जाएगी। I know बहुत सारा कंटेंट है, थोड़ा डिफिकल्टी होगी, थोड़ा ईजियर वे बताता हूँ क्या करना है। सीधा आना है कहाँ, magnet brains dot com. कहाँ आओगे, magnet brains डॉट कॉम हमारी नई वेबसाइट है, सिर्फ आप ही के लिए बनाई है। साथ साथ हमने हमारा एप्लीकेशन भी बनाया है, तो गूगल प्ले स्टोर पर प्लीज जाइए, उसको डाउनलोड करिए and do check it out. फिलहाल छोटा सा वीडियो की साइट बेसिकली कैसे काम करेगी, आप वीडियो कैसे देख सकते हो। तो देखो, जैसे ही magnet brains डॉट कॉम पे जाओगे आपके सामने ये पूरा का पूरा पेज आ जाएगा, राइट। कुछ नहीं करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ देखो पूरे के पूरे सब्जेक्ट्स दिए हुए हैं, पूरी की पूरी सब्जेक्ट की लिस्ट दी हुई है। सी बी एस ई पढ़ना हो, यू पी बोर्ड पढ़ना हो, बिहार बोर्ड पढ़ना हो, NEET, J E E, U P S C, olympiad, N T S C सब कुछ मिलेगा, सी यू ई टी वगैरह सब कुछ मिलेगा, ठीक है। मैं कहाँ मिलूंगा, ओलंपियाड में मिलूंगा। तो जैसे ओलंपियाड के टैब पे क्लिक करोगे ना, तो ध्यान देना बाय डिफॉल्ट यहाँ पे हमेशा क्लास नाइन्थ का दिखाएगा, ठीक है। आपको कहाँ टैब पे क्लिक करना है, क्लास नाइन्थ के टैब पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस नाइन्थ के टैब पे क्लिक करोगे, आपके जितने टीचर्स हैं जो कि आपको वेरियस ओलंपियाड के सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं, सब आपके सामने वॉच now का बटन ले आएंगे, ठीक है। जैसे ही इस वॉच now पे क्लिक करोगे आपके सामने पूरी कोर्स की डिटेल आ जाएगी। नया थोड़ा पेज लोड होगा, पूरी कोर्स की डिटेल आपके सामने आ जाएगी। यहीं पे थोड़ा नीचे देखोगे वॉच ऑल वीडियोस भी आ रहा है, तो ये पूरी की पूरी लिस्ट दी हुई है। जैसे ही इस प्लस पे क्लिक करोगे ना, तो अगेन एक फर्दर ड्रॉप डाउन मेन्यू खुलता है ऐसा।
ठीक है। ये इस लिंक पे भी क्लिक कर सकते हो, ये हाइपर लिंक है, यहाँ पे वॉच now पे भी क्लिक कर सकते हो, यहाँ पे टाइम भी दिया हुआ है आपको कितना वीडियो कितने मिनट का है। तो जैसे ही आप इस बेसिकली हाइपर लिंक पे क्लिक करोगे, YouTube player with same functionality वहीं खुल जाएगा। That means आपको क्या यूट्यूब पे डायरेक्ट नहीं करा जाएगा, आपको कोई लिंक कॉपी पेस्ट करने को नहीं दी जाएगी, सीधा सीधा YouTube player with same functionality वहीं खुल जाएगा। तो ये हमारी छोटी सी पहल थी आपकी एजुकेशन को और एक्सेसिबल बनाने के लिए। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। If you have any doubts related to judiciary, to laws, कोई भी आपके मन में ऐसा आता है कि भाई साहब ये वाला कानून हमको सर से पूछना चाहिए, जैसे मान लीजिए for a very interesting fact, क्या आपको ये चीज़ पता है कि अगर आप बाइक चला रहे हैं तो आपको जूते पहनना मैंडेटरी है? यस, अगर पुलिस आपको पकड़ लेती है और अगर आपने जूते नहीं पहने हुए तो आप पे चालान लग सकता है। ये this is according to the M P traffic laws, ठीक है। तो ऐसे अगर कुछ क्वेश्चंस है आपके पास तो प्लीज आप बिल्कुल कमेंट्स में बताइएगा, मैं उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। I hope आपने अभी तक वीडियो को लाइक तो कर ही दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें, क्योंकि यही हमारे लिए मोटिवेशन है आपके लिए और free content, better content, quality content लाने के लिए। और इस वीडियो को बिल्कुल शेयर करते रहिए, दूर दूर तक पहुंचाते रहिए, पीएस ग्रुप के साथ करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ करिए, कलीग्स के साथ करिए, अपने अपने टीचर्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं, कोई भी सीमा नहीं है। व्हाट्सएप स्टेटस डाल दो, कोई दिक्कत नहीं है। फिलहाल के लिए thank you so much for watching this video.